जैसा कि हम लोग 2000 कोशन सीरीज का अध्यन कर रहे हैं उस 2000 कोशन सीरीज में आज हम लोग जो नेक्स टॉपिक है मूल अधिकारों से संबंदीत 110 प्लस कोशन के बारे में डिसकसन करेंगे तो आप इन कोशन को खुछ से स्वाल करने की कोशिस करें बैतर होगा और आये चलते है कुछ मातफूर कोशन के बारे में अगर आपने अभी तक की चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें बैल आइकन को प्रेस कर दें जिससे आने वारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए तो आईए डिसकस करते हैं यहाँ पर मूल अधिका किस भाग में है तो भाग तीन भाग तीन किस सम्मंदित है मूल अधिकारों से सम्मंदित है तो यहाँ पर आज हम लोग 110 प्लस कोशन किस से देखने वाले हैं भाग तीन से मूल अधिकारों से किस किस टाइप की कोशन बनते हैं उनको देखेंगे और उससे जुड़े कॉंस को भी सीखेंगे यानि उससे जुड़ा हुआ एक्स्प्लेशन भी मैं आपको एक्स्प्लेंट करते जाओंगी तो यहां पर फिर्स्ट आफ वल कोशन करते हैं पहला कोशन है मौलिक अधिकार मौलिक अधिकार समीधान के किस भाग में वड़ित हैं तो जैसा कि मैंने पहली ल हो जाएगा भागतीन यानि वी ऑप्सण राइट हो जाएगा नेस्ट कोशन हम लोग डिसकस करते हैं नेस्ट कोशन है भारत की समीधान का भागतीन किससे समंदित है किससे समंदित है तो मौलिक अधिकारों से सम्मंदित है किसे सम्मंदित है मौलिक अधिकारों से और राजी की नीत निदिलसक सिदान्त ये किस भाग में है तो भाग 4 में राजी की नीत निदिलसक तत्तों के बारे में उलेक किया गया 36-51 आर्टिकल में राजी की नीत निदिसक सिधानत है DPSP जिन्हें कहते हैं कहां से लिए गए DPSP तो I.L.L.E.N.D. के समिधान से लिए गए लेकिन जो ये मूल अधिकार है ये कहां से लिए गए कहां से अडॉप्ट किये गए तो जो मूल अधिकार है वो अमेरिका के समिधान से लिए गए अधिकार कहां से लिए गए अमेरिका के समिधान से और ये जो मूल करतम है ये USSR से लिए गए Soviet संग रूस से लिए गए और जो ये नागरिक्ता है नागरिक्ता का वर्ण कितने से कितने आर्टिकल में तो नागरिता का वर्डन 5 से 11 आर्टिकल और नागरिता भाग 2 को रिपेजेंट करता है जबकि जो मूल कर्तव है, मूल कर्तव भाग 4 का और 51 का आर्टिकल में मूल कर्तव के बारे में उलेक किया गया है तो यानि हमारा कोशन था कि समिधान का भाग तीन जो है वो किस सम्मंदित है तो मूल अधिकारों से सम्मंदित है तो का C option राइट हो जाता है अगर हम लोग यहाँ पर मूल अधिकारों की बात कर रहे हैं तो इससे जुड़े कुछ important fact देखते हैं जैसा कि हम जानते हैं जो भ भारत का मैगना कार्टा भी कहा जाता है यानि मौलिक अधिकारों को क्या कहा जाता है भारत का मैगना कार्टा कहा जाता है और यह जो मौलिक अधिकार है अगर मौलिक अधिकार आप से पूछा जाए कि क्या मौलिक अधिकार जो है वो परवरतनी है तो हां मौलिक अधिकार परवरतनी हैं क्योंकि इन्हें जो है नयाल है यानि कभी भी व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का जब हनन हो रहा होता है तो उसके पास प्रोटेक्शन लेने के लिए वो कहां जाएगा यानि जब कभी विधाई का या जो है एक्जिक्यूटिव मेंबर जो है वो क्या है यानि इसा कोई लौ या कोई नियम लाते हैं जिससे मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा होता है तो व्यक्ति किसके पास जाएगा प्रोटेक्शन के लिए तो व्यक्ति जो है वो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के दरवाजा के पास जा सकता है यानि सुप्रीम कोर्ट और हाई को दोनों प्रवति रखते हैं सकारात्मक और नकारात्मक अब आप सोचेंगे कि यह सकारात्मक और नकारात्मक दोनों प्रकति कैसे रख सकते हैं तो जब मौलिक अधिकार व्यक्ति के अधिकारों की रख्षा कर रहा है जब मौलिक अधिकार व्यक्ति को प्रोटेक्शन दे रह तो इसको हम किस द्रस से देखते हैं तब हम इसकी प्रकति को नकारात्मक कहते हैं यानि राज्यों के संबन में देखा जाए तो मौली का धिकार नकारात्मक प्रवतिके हैं और वक्तिकर संदर में देखा जाए वक्तियों के संदर में तो जो मौली का धिकार हैं सकारात्मक प्रवत्ति के मुल अधिकार होते हैं तो इस अंदर में यानि हम लोग मौलिक अधिकारों में जैसा कि मैंने बताया 14-35 आर्टिकल वो कहां पर पढ़ेंगे तो 14-35 आर्टिकल उनका अध्यान मौल अधिकारों में किया जाएगा तो यानि यहाँ पर यह जो मौलिक अधिकार है 14 से 35 यह 6 भागों में बटे हुए हैं और यह 6 भाग कौन-कौन से हैं तो यह 6 भाग समता का अधिकार समता का अधिकार सुसण के विरुद्ध अधिकार उसके बाद धर्म की स्वतंतरता का अधिकार उसके बाद आप देखेंगे धर्म की स्वतंतरता के बाद संसक्रति और सिच्छा संबंधी अधिकार उसके बाद आप क्या देखेंगे संपत्ति का अधिकार संपत्ति का अधिकार बेसिकली जो है वो मूल अधिकार में था लेकिन संपत्ति के अधिकार को 44 संविधान संसोधन 1978 से मूल अधिकारों की स्रेणी से हटा करके इसे एक वैधानिक अधिकार दे दिया गया और इसे वै अधिकारों से हटा करके कहां पर संपत्तिक अधिकार को बैधानिक अधिकार बनाये गया तो 300 का आर्टिकल में इसको समाहित किया गया 300 का आर्टिकल के थुरू क्या लिखा गया है संपत्तिक अधिकार जो की एक बैधानिक अधिकार है तो इस तरह से यानि किस समिधान संसोधन द्वारा संपतिक अधिकार हटाया गया तो चवालिसमी समिधान संसोधन द्वारा तो इस तरह से आपने देखा कि मूल अधिकारों की प्रकति सकारात्मक और नकारात्मक दोनों है किस संदर में नकारात्मक है और किस संदर में सकारात्मक ये भी आपने देखा उसके बाद आप देखते हैं जैसे कि मूल अधिकार जो है मूल अधिकार यानि नयाययोग है जब कभी मूल अधिकारों का हनन हो रहा है या तो यानि हम कहां पर जा रहा है तो हम नयायले जा सकते हैं सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जा सकते हैं तो मूल अधिकार जो है वो नयायोग हैं और इसे नयायले द्वारा परवर्तितिया लागू कराया जा सकता है यानि नयायले के पास अधिकार है कि वो मूल अधिकारों को लागू करा सकती है और ऐसे कानून ऐसे नियम जो मूल अधिकारों का हनन कर रहे हूं उनको पजबंदित कर रहे हूं तो ऐसे कानूनों को रद्ध कर सकती है किसके पास राइट है सुप्रेम कोर्ट के पास यानि तो सुप्रेम कोर्ट और हाई जो नयाई हैं यानि मूल अधिकारों के मूल अधिकार जो हैं इनके तरफ जो है वो नयाई योग हैं यानि इनके जो है मूल अधिकार सरवोच नाले और उच नाले में जाने के लिए हम देखते हैं कि यानि जब मूल अधिकारों का हनल हो रहा होता है तो हम आर्टिकल 32 के तह है जो है सुप्रिम कॉड में रिट दायर कर सकते है और य overs30 के और मैं रिट नायर करने के बारे में err उसके बाद आप देखते हैं कि अगर आप कोशन पूछा जाता है जैसा कि आप जानते आर्टिकल 368, आर्टिकल 368 किस भाग में है, भाग 20 में है, तो आर्टिकल 368 किस से संबंदित है, संबैधानिक संसोधन, यानि संविधान में संसोधन करने से संबंदित है, और संविधान में संसोधन करने से संबंदित है आर्टिकल 368, के तहद क्या आर्टिकल 368 के तहद मूल अधिकारों का मूल अधिकारों में संसोधन कर सकती है तो आपका अंसर क्या होगा कि जो नयाले है यानि जो संसद है यानि यहाँ पर क्या बात करना है हम लोग संसद की किसके पास राइट है किसमें संसोधन कर सकती है तो संसद के पास राइट है तो आई कुछ कोनसेट को आपने एअब यहाँ पर आगेम लोग डिसकस करते हैं और चुकि मूल अधिकार है वो सबसे पहले जैसे मूल अधिकारों का कितना महातु था तो आपने इसके पीछे का बैग्राउंड देखा है कि यानि मूल अधिकारों के हनन होने पर यानि मूल अधिकारों के जो है मूल अधिकार फॉलो ना करने पर लुई सोल में फासी चड़ा दी जात कर वो पहले स्रीज देखें उसके बाद कोशन सौल करें तो आपको बहुत आनंद आएगा तो यानि आगे हम लोग नेस्ट कोशन सौल करते हैं नेस्ट कोशन क्या है नेस्ट कोशन है मूल अधिकारों को सरपथम किस देश में सम्वैधानिक मानिता प्रदान की गई यानि मौलिक अधिकारों को सबसे पहले किस देश में सम्वैधानिक मानिता प्रदान की गई तो मौलिक अधिकारों को हमने कहां से अडॉप्ट किया है म वहीं से भारत के constitution में एडॉप्टे किया गया है तो यानि यहां पर इसका right answer क्या हो जाएगा सईक्तराज अमेरिका, be option right हो जाएगा next question है next question है भारती नागरिकों की मौलिक अधिकारों का wordन है, यानि मौलिक अधिकार कहां से कहां तक की article जो है क्या वर्ड़न किया गया मौलिक अधिकारों की आखेगा यहां 18-35 वह 6 भागों में एडिविलרג जिन में से आप देख़ते हैं, यानि यहीं से कुष्ण बन जाता है कि मूल समविधान में कितने अधिकार हमें प्रदान किये गये थे यानि मूल समविधान में कुल कितने अधिकार प्रदान किये गये थे तो मूल समविधान में साथ मौली का धिकार प्रदान किये गये थे लेकिन अगर पूछा जाता है कि वर्तमान में कितने मौली का अधिकार हैं, तो आपका अंसर क्या होगा, वर्तमान में कितने मौली का अधिकार हैं, तो छे मौली का अधिकार हैं, तो एक क्या हुआ, एक जो मौली का अधिकार संपतिका अधिकार था, उसे मूल अधिकारों की स्रेडी से हटा करके कानुनी अधिकार या बैधानी का अधिकार बना दिया जाता है चवालिस में समिधान संसुधन उनीस सो अठतर के द्वारा इसके पीछे का क्या पूरा कारण है क्या रीजन है तो हम लोग जब अभी नेट्स जे हम लोग जो समिधान संसुधन है यानि कौन-कौन से अमेंडमेंट हुए समिधान में कितने संसुधन किये जा चुके हैं आप देखते हैं 100 प्लस समिधान संसुधन किये जा सुके हैं तो उनको हम लोग जब discussion करेंगे next class में हम लोग समिधान संसुधन के बारे में discussion करेंगे तो वहाँ पर मैं आपको बताओगी कि नवी अनसुची क्यों जोड़ी गई यानि 1950 के बाद 1951 में संसुधन होता है पहली बार समिधान में यानि 18 महिने के अंदर दुबारा संसुधन होने लगता है और संसुधन होने के तुरू आप देखते हैं कि यानि नवी अनसुची जोड़ी जाती है तो समिधान संसुधन के मादियां से तो यानि यहाँ पर हम लोग सीखेंगे कि क्या major reason रहे होते हैं कि संपत्ति के अधिकार को हटा करके यानि नवी अनसुची के तहट भूमी सुधार कानून के तहट डाला जाता है तो इसके बहुत major कारण है इसके बारे में एक detail explain होगा और next आप इंतजार करिएगा आपको next lecture में provide कराया जाएगा तो यहाँ पर हम लोग basically मूल अधिकारों से बनने वाले questions को देखना है तो इसलिए इस पर focus करते हुए कि भारती नागरिकों में भारती नागरिकों के मौलिक अधिकारों का वर्ण कहां से कहां तक की आर्टिकल में है तो 12 से 35 आर्टिकल में है फिर नेक्स कोशन आप देखेंगे नेक्स कोशन है डाक्टर भीमराव अम्बेटकर ने भारती सम्विधान के किस भाग को सरवाधिक अलोकित भाग का है यानि डाक्टर भीमराव अम्बेटकर ने भारती सम्विधान के किस भाग को सरवाधिक महतो दिया है तो भागती सम्विधान के भागतीन जो की मौलिक अधिकारों को रिपेजेंट करता है तो भागतीन को डॉक्टर बीयार अमेड करने बहुत महातो दिया है कैसे इसको प्रूफ कैसे किया जाए तो यानि जो 12 से 35 आर्टिकल है मौलिक अधिकार है उन्हीं में से एक आर्टिकल है आर्टिकल 32 जिसको क्या कहा जाता है आर्टिकल 32 के थुरू क्या है सम्वैधानिक उपचारों का अधिकार सम्वैधानिक उपचारों का अधिकार आर्टिकल 32 किसे रिपेजेंट करता है आर्टिकल 32 के तहत ही दी जाती है यानि मूल अधिकारों की हनन होने पर जो कोई वक्ति जो है वो Supreme Court में सरान ले सकता है तो इस इस्सित में Supreme Court पास्प्रकार की रिटे जारी कर सकता है और मूल अधिकारों की हनन होने पर आड हाई कोट जो है वो 256 आर्टिकल के तहरे यह पार्च्वरकार के राइट जारी कर सकता है तो यानि यह कौन प्रोटेक्शन देरा आचिकल 32 इसलिए इसकी महत्ता को देखते हुए आर्टिकल 32 की इतनी महत्ता को देखते हुए जो डॉक्टर बियार अम्बेटकर बाबा साब थे उन्होंने आर्टिकल 32 को सम्वैधानिक जो उपचारों का अधिकार है इसे समिधान की आत्मा कहा है यानि तो समिधान की आत्मा डॉक्टर बियार अम्बेटकर की अनुसार आर प्रकासित भाग कहा जाता है तो भाग C यानि यहाँ पर आप देखेंगे भाग 3 और C आप्शन राइट हो जाता है तो इस तरह से यह कोशन नंबर था आपका 5 नंबर 5 नंबर का C आप्शन राइट हो जाता है नेस्ट कोशन हम लोग डिसकस करते हैं मूल अधिकार मूल क्यों गहलाते है तो मूल अधिकार जो बेसिकली मूल इसले गहलाते हैं क्योंकि मौल अधिकार ऐसे हैं जिनको हम कोई भी राज्य सरकार जो है या कोई भी विधाई का या कारेपालिका उनका हनन नहीं कर सकती क्योंकि वो इतने जो है उनकी जरूरत है एक तरह से वो प्राकृतिक हैं आप प्रतिदेह हैं यानि उनका हनन नहीं किया जा सकता है यान मौलिक अधिकारों में दी गई है, तो आप देखते हैं कि धर मूल वंस जात कि अधार पर भेदवा और ना करने की सुदंता दी गई, ना करने का अधिकार दिया गया है, तो इस तरह से आप देखते हैं, जो मौलिक अधिकार हैं, वो एक तरह से प्राकरतिक हैं, और अप्रत तिदे अधिकार है, मौलिक अधिकार, इसलिए इने मूल कहा जाता है, तो इसका option 6 का D option right हो जाता है, next question पर हम लोग discussion करते हैं, 7 number question, तो यहाँ पर हम लोग 7 number questions के बारे में discussion करेंगे, तो यहाँ पर 7 number question है, 7 number question है, भारती समिधान के भाग तीन में कुल कितने अनुच्छेदों में मौलिक अधिकारों का बड़न है, यानि भाग तीन में कुल कितने अनुच्छेदों हैं, तो आप जानते हैं, अब देखें, अगर आप यहाँ पर, अगर आपको हलका सा भी confusion है, कि कितने से कितने अर्टिकल में हैं, तो आप basically confused हो सकते हैं, तो यानि भाग तीन जो है मौलिक अधिकार में, तो कितने अर्टिकल इसके अंतर गता जाते हैं, आप जानते हैं भाग तीन में, यानि 12 से 35 आर्टिकल आते हैं, तो कितने अर्टिकल इसके अंतर गता जाएंगे तो यानि आप बारा से बारा आठ बीस तो आठ तो ये हो गए यानि बारा के बाद लेकिन बारमा भी सामिल है आर्टिकल बारा इसलिए यहाँ पर किते हो गए नौ हो गए नौ ये हो गए और फिर उसके बाद बीस के बाद बीस से पैतिस तकी यानि की पंदरा ये हो गए पं सनुच्छिदों में आपने देखा बारा से पैरिस जो है यह आर्टिकल जो है बारवा और पैरिस वा आर्टिकल भी एड़ किया जाएगा इस बेजस पर जो है वो टोटल कितने हैं चौविस अगर आप थोड़ा सा भी कंफ्यूज होते हैं तो आप तेस बाइस कुछ भी मार कर सकते हैं तो इस तरह से यहां पर आप देखेंगे बारा और बारा से पैरतिस तक की यानि की यहां पर आप देखेंगे बारा से पैरतिस यानि यह नौ और यह पंद्रा तो इस तरह से आपके 24 हैं आर्टिकल संबंदित, ठीक है, D option right हो जाता है, next question है, next question है, प्रारभ में कितने मौलिक अधिकार दिये गए थे, तो जैसा कि मैंने discuss किया कि प्रारभ में, जो है, 7 मौलिक अधिकार थे, 7 मौलिक अधिकार, आपको याद कैसे रखना है, कि मूल अध कितने हैं या मौल करतवे कितने हैं, तो आप जानते हैं कि अधिकार हमको कम होंगे, यानि, आप बेसिकली इसको इसको इजी वे में याद करने के लिए आप क्या कहें, कि अधिकार व्यक्तिके कम होते हैं, तो अधिकार कम होंगे, यानि कि 7 मौल अधिकार थे, मौल अधिक तो यानि आप याद रखे करतब वे 11 हैं लेकिन अधिकार सिर्फ और सिर्फ 6 हैं अगर आप से कोशन आता है कि मूल समधान में कितने अधिकार दिये गए थे तो 7 यहाँ पर क्या कोशन है यहाँ पर कोशन है प्रारंभ में कितने मौली का दिखार थे प्रारंभ का मतलब है कोशन है, 9 नमबर कोशन कि वर्तमान में भारती नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार प्राप्त हैं, कोशन क्या है कि वर्तमान में भारती नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार प्राप्त हैं, तो मूल सम्विधान में 7 और वर्तमान में 6, कौन सा एक नहीं है, संपत्तिक जो है अब मूल अधिकारों की स्रणी में नहीं आता है फिर नेक्स आप देखेंगे नेक्स क्या कोशन है भारत के समिधान में मौलिक अधिकार यानि भारत के समिधान में मौलिक अधिकार किस भाग में है भाग तीन में है और यहां पर पूछा जा रहा है मौल समिधान का हिस यानि एक तरह से प्राकतिक हैं, तो यह जो मॉली का धिकार है, यह मूल समिधान में दिये गए थे, ना कि कहीं से अडॉप्ट किये गए इसी जगे अगर आपके पास आ जाता है मॉली कर्तब पे, तो मॉली कर्तब आपने बाद में उसमें समिधान संसुधन के मादम से जोड तो आप यह कंफ्यूज होकर मत लगाईएगा बैलिस्वा समिधान संसुधन, बैलिस्वा समिधान संसुधन जो है, हाला कि इसमें मेजर चेंजमेंट हुए और इसे मिनी कॉंस्टिटूशन लग समिधान की संग्या दी जाती है, और इसमें 60 से जादा अनुच्छे जो है, बैलिस्वा समिधान संसुधन जो है, वो कब किया गया, 1976 में और उस समय देश की सित क्या थी, उस समय देश में आपातकाल लगा हुआ था, अमर्जनसी लगी हुई थी, तीसरी अमर्जनसी लगी हुई थी, कब 1976, और उसी दोरान, यानि आपातकाल के दोरान ही, जब बड़े नेता, जो है, वो जेल में थे, उसी दोरान ही, आप देखते हैं, इतना बड़ा समिधान संसोदन है, और इतना बड़ा समयदान संसोदन कर दिया जाताएं, जिसमें 60 अनुच्छिदों को परबति कर दिया जाता हैं, और एक तरह से जो सरकार है, वो सरकार जो है, अपने जो है जुडिसरी की पावर भी अपने अंदर ही यानि वो जो है अपने को सुपिरियर साबित करना चाहती थी जुडिसरी से तो इस तरह से आप देखते हैं कि बैलिस्वे समयधान में मेजा चेंजमेंट किया जाते हैं और फिर उसके बाद बैलिस्वे के बाद 1978 में जब एमर्जनसी हटती है तो यानि एमर्जनसी हटने के बाद रास्ती मोज़ा सरकार आती है और चावारिस्वे समयधान संसोदन के तहत सारी चीजे फिर से बहाल की जाते हैं यानि बैलिस्वे समयधान संसोदन की कम्यों को दूर करके चावारिस्वे समयधान संसोदन में जोड़ा जाता है और जो कुछ एडिशन कर दी गई थी गलत चीजें उन्हें हटाया जाता है 44 समिधान संसूदन में यानि इसका सुद्रन रूप आता है 44 समिधान संसूदन तो इस तरह से आप देखेंगे कि भारत के समिधान में मौलिक अधिकार है तो भारत के समिधान में जो मौलिक अधिकार है वो मूल समिधान का हिस्सा था A option यहाँ पर right हो जाता है 10 का A option Next question क्या है Next question है भारती समिधान में नियाले में कौन प्रवरतनी है यानि भारती समिधान में नियाले में कौन प्रवरतनी है तो किने लागू करने का अधिकार है प्रवर्तन करने का अधिकार है तो भारती समयधान में जो नियाले है उसे मूल अधिकारों को प्रवर्तन करने का अधिकार है लागू करने का अधिकार है और आप देखते हैं कि जब मूल अधिकारों को हमारे हनन हो रहा होता है तो हम किस किसके पास आते हैं सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के पास आते हैं तो यानि को नियाले जो है वो किसमें परवतन कर सकता है किसे लागू कर सकता है प्रवर्तनी यहां परिवर्तन नहीं बढ़ है प्रवर्तनी का संस पता क्या होता है प्रवर्तनी मतलब लागू करना लाग तो ही उसको लागू करवाएगा उसी के पास तरदाएद हुँ है तो आप देखते हैं कि जब मौलिक अधिकारों का हनन होता है या मौलिक अधिकार जब हनन हो रहा तो हम सुप्रीम कोड या हाई कोड का पास जा रहा है यानि वही उसको लागू करवाएगा उसी के पास तरदाइत है यानि तो यहाँ पर अंसर क्या हो जाएगा उचतम नयाले और उचतम नयाले दोनों के पास अधिकार है यानि सुप्रीम कोड उचतम नयाले को क्या कहते हैं सुप्रीम कोड और उचतम नयाले को हाई कोड तो यानि सुप्रीम कोड और हाई कोड दोनों के पास यह अधिकार है रिट जारी करने का अधिकार है पांच प्रकार की रिटे होती है और अबी हम लोग basically discuss करेंगे जब हम रिट से संबंधित कोशन सौलव करेंगे तो अबी कुछ मिनट बाद तो यहाँ पर आप देखेंगे कि मौलिक अधिकारों को लागू करने का दाई तो किसके पास है सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के पास यानि उच्छतम न्याले और उच्छे न्याले के पास तो यहाँ पर राइट क्या हो जाएगा ए और बी दोनों यानि उपर युक्त दोनों सी ओप्सन राइट हो जाता है कि मौलिक अधिकार लागू करने का दाई तो किसके पास है तो इसके संबंध में सी ओप्सन राइट हो जाता है नेस्ट कोशन क्या है मौलिक अधिकारों को निलंबन कौन कर सकता है तो निलंबन मतलब जो है एक तरह से कह देते हैं जैसे निलंबन याजिए हटाना या विक्टन करना तो मॉलीक अधिकार कब خतम कोन कर सकता है निलंबन को साथान भासा आमतर की भासा में क्या कहेंगे ये तो Constitution की भासा हो गई इस समिधान की भासा है कि निलंबन और यानि उसमें जैसे निलंबन हो गया विगटन हो गया सत्रावसान यह किसकी भासा है यह Constitution की भासा है जो है समिधान की भासा है लेकिन यानि निलंबन का मतलब समाप्त करने से संस आप लें साधान भासा में तो मौली कदिकारों को कौन स पहना है तो किसके पास राइट है तो आप जांते हैं कि अमर्जंसी जब लगती है यानि 352 के त़र आर्टिकल 352 है रास्ती आपात्काल और 352 356 तहर राजजी आपात्काल और 360 जो है वो विती आपात्काल दर सकता है तो यानि आपको पता है कि जब emergency लगती है यानि आपातकालीकी condition में, आपातकालीकी city में या emergency लगने पर हमारे मॉलिक अधिकार जो हैं वो स्वता ही समाफ्ट हो जाते हैं। मौलिक अधिकार यानी कब स्वता समाप्त हो जाते हैं जैसा कि सैन विद्रू हो गया, युदाओकमण की सिथ हो, आपातकाल की सिथ हो, तो यानी अगर आपके हां मुहले में कर्फ्यू लग जाता है तो आपको क्या होता है? बाहर निकलने को मना किया जाता है, तो अगर आप यहाँ पर कहेंगे कि यह मेरा मौली का धिकार है, मेरा राइट है, कि मैं कहीं भी घूम सकता हूं, विचण कर सकता हूं, लेकिन इस दोरान आपातकाल हो गया, कर्फी हो गया, सैन विद्रो हो गया, तो इस कंडिशन में आपके मौली का धिकारों को, जो है मौली का धिकारों का हनन होता है लेकिन आप इसके खिलाफ जो है कोड केस या कोड नयाले नहीं जा सकते हैं क्योंकि जो मौली का धिकार है यानि यहां पर कब ऐसी कंडिशन आती है जब मौली का धिकारों का निलंबन होता है तो आप देखते हैं आपातकालिय सेन विद्रो की सित में, तो इसे करता कौन है, यानि एक तरह से मौलिक अधिकारों का निलंबन करता क्यों है, क्योंकि आपातकाल के तो जो मौलिक अधिकार है, वो स्वता समाप्त हो जाते हैं, तो स्वता समाप्त हो जाते हैं, यानि इनका निलंबन करने का भी अधिकार किस के पास है रास्टपती के पास अधिकार है तो 13 का C option right हो जाता है कि मौलीक अधिकारों का निलंबन कौन कर सकता है तो रास्टपती कर सकता है कुछ मौलीक अधिकार जैसे 20 और 22 हर्टिकल है वो अपात काल के दौरां अगर आप से question पूछा जाता है अगर आपसे कोशन क्या पूछा जाता है कि मौलिक अधिकारों में से किन मौलिक अधिकारों का जो है कौन से मौलिक अधिकार समाप्त नहीं होते हैं और आपातकाल के दौरान यानि कोशन क्या हो जाता है कि आपातकाल के दौरान भी कौन से दो मौल अधिकार जो है यानि दो आर्टिकल होते 20 और 21 आर्टिकल, 21 क्या है प्राण और 29 सोधंता, तो 21 क्या है प्राण और 19 सोधंता, जब की यानि दो आर्टिकल 20 और 21 यानि दो आर्टिकल कौन गोन से 20 और 21 आर्टिकल जो है वो 20 और 21 आर्टिकल जो है वो यानि आप से कोशन पूछा जाता किस समिधान संसोधन दौरा यानि किस समिधान संसोधन दौरा यह उपबंध किया गया कि आपात काल के दौरान भी आ में आपत काल के दौरान और एकिस निलंबित नहीं किया जाते हैं, आपकान आपसे कुछा आपक। भी आर्टिकल 20 और 21 जो है वो निलंबित नहीं किये जा सकते हैं तो चवारिस्वें समयदान सब्सक्राइब 1978 दौरा तो आपने देखा निलंबर करने का राइट किसके पास है राश्पत के पास है लेकिन आपात काल की सित में भी कौन से नहीं किये जाते हैं तो 20 और 21 ओरिकल ठीक है मौलिक अधिकारों की बारे में सुनवाई करने का राश्पत किसे दिया गया तो किसे दिया गया है आपके पास आप सन है सरवोचनेल है उचनेल है और पधानमंद्री या फिर इन में से कोई नहीं तो मौलीक अधिकारों के बारे में सुनवाई करने का अधिकार किसके पास है सुप्रीम कोर्ट के पास यानि आप तोचोगे कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों के पास रिट दायर करने यानि रिट जारी करने की सकती है और यहाँ पर आपको एक option चुनना है कि मौलिक अधिकारों के बारे में सुनवाई करने का अधिकार किसको प्रदान किया गया है तो किसको यानि ए और बी दोनों option होते तो आप ए और बी दोनों option लगाते यहा मौलिक अधिकारों के बारे में सुनवाई करने का तो अगर यहां पर किस टाइप के कोशन जैसा मैंने बताया कि जो है कि समिधान संसुदन दोरा जो बीस और इकीस आर्टिकल जो है वो निलंबित नहीं किये जाते हैं आपातकाल के दौरान भी तो चवालिस्वा समिधान संस किन आधारों पर घोूशित आपातकाल के दौरान आठिकल से अपने आप सम आप्स हो जाएगा यानि सौताह निलंबित हो जाएगा तो है युद्ध और बाहatus आकुमण के इसलित में जो है आठिकल उनिस आठिकल ऌनिस में क्या है छै प्रकार की सुतनताएं है कौन का अश कि सुदंता सांत निरायों दिसमेलन करने की सुदंता अबाद विचरन की सुदंता और व्यापार करने की सुदंता तो यहां पर जो आर्टिकल 19 है उनी में से डिसकस करना चाहरी हूं, यहां पर ये कोशन हो जाता है कि किस आधार पर जो घोसित आपात है, आर्टिकल 19 है, वो निलंबित नहीं होगा, स्वता निलंबित नहीं होगा, किन परिस्टियों में जब ससस्र विद्रोह के आधार पर जो है, ससस्र विद्रोह के आधार पर जो है तो यानि सम्विधान में उद्गोषित मौलिक अधिकारों में संसोधन किया जा सकता है तो यानि सम्विधान में उद्गोषित जो मौलिक अधिकार हैं उनमें संसोधन किया जा सकता है यानि किसके माध्यम से संसोधन किया जा सकता है जैसा कि मैंने बताया कि जो मौलिक अध जो मौलिक अधिकार हैं वो न्याय योग हैं और इसे न्याय अले द्वारा प्रवर्तित यारी लागू कराया जा सकता है लागू कराया जा सकता है किसके मातन से न्याय अले द्वारा प्रवर्तित कह दें या लागू क्योंकि लागू आप कौमन वर्ड होता है आप जानते है तो इसे नयाले द्वारा जब प्रवति करा जाएगा तो आप सोचेंगे कि जो मूल अधिकार है ये समिधान संसुदन जो संसत की साधारन विद्वारा यानी संसत की साधारन विद्वारा जो है साधारन विद्वारा इनमें कमी नहीं की जाएगी किसमें मौलिक अधिकारों म लेकिन हां आर्टिकल 368 जो है तो आर्टिकल 368 जो है वो संसोधन आर्टिकल 368 के तरह संसद के पास ये राइट है कि वो मौलिक अधिकारों में संसोधन कर सकती है मौलिक अधिकारों का संसोधन कर सकती है लेकिन मौलोग अधिकारों को छोड़ नहीं सकती अधित्याग नहीं कर सकती है उनका यानि उन्हें हटा नहीं सकती है ये राइट नहीं है अटाने का लेकिन संसोधन करने का अधिकार है संसद के पास तो यहां पर क्या है कि मौलिक अधिकारों में संसोधन किसके माध्यम से किया जा सकता है तो किसके पास अधिकार है संसद के पास अधिकार है यानि आपने देखा मौलिक अधिकारों को निलंबित करने का अधिकार किसके पास था तो राजपति के पास मौलिक अधिकारों को जो है मौलिक अधिकारों में संसोधन किसके पास राइट है तो संसद द्वारा और मौलिक अधिकारों को लागू कौन करा रहा है तो नाय पालिका यानि सर्वोचनाले और उचनाले सर्वोचनाले के पास राइट है तो आपके पा जो मूल अधिकार हैं उनको निलंबित किया जा सकता है नहीं किया जा सकता है या फिर किसी भी परिस्ट में निलंबित नहीं किया जा सकता है अभी आपने देखा कि जो मौली कदिकार है उन्हें रासपत जो है वो निलंबित कर सकता है कि इस सितियों में निलंबित करता है तो और आपात काल के दौरान कर सकता है तो यहां पर आपसन क्या राइट हो जाएगा तो 16 का भी आपसन राइट हो जाएगा कि मौलिक अधिकार जो है उन्हें निलंबित किया जा सकता है फिर नेक्स कोशन आप देखेंगे 17 नंबर कोशन है निमलिखित में से कौन से मामले उच और सरवोच नैले की अधिकारता में आते हैं यानि कौन से मामले उच नैले और सरवोच नैले के अंडर में आते हैं अधिकारता में आते हैं तो कौन से आते हैं तो यह आपका उप्सन राइट होगा कि मूल अधिकारों का प्रवरतन यानि मूल अधिकारों को लागू करने से सम्मधिर यानि मूल अधिकारों को लागू करने का अधिकार जो है अधिकार ता मतलब अधिकार में क्या अधिकार में आता है मूल अधिकारों को लागू करने का अधिकार है किसके पास है सुप्रीम कोट और हाई कोट के पास है यानि यहां पर 17 का क्या option राइट हो जाता ह नेस्ट कोशन हम लोग डिसकस करते हैं नेस्ट कोशन है भारती सम्विधान के अंतरगत मूल अधिकारों का संदच्छ कौन है तो आपके पास राइट क्या अंसर हो जाएगा कि आप देखना है सुप्रीम कोड और हाई कोड मौलिक अधिकारों के हनन होने पर रिट जारी कर सक है यानि प्रोटेक्शन करता है मौलिक अधिकारों का संदर्च्छ ऑक है एक तरह से संदर च्हक कौन है? नेस्ट कोशन है मौलिक अधिकारों की निलंबन का आदेश कौन दे सकता है यानि मौलिक अधिकार कब निलंबित हो सकते हैं कौन राइट है किसके पास अधिकार है मौलिक अधिकारों का निलंबन करने का निलंबन मतलब समाप्त करने या हटाने का तो निलम्बन करने का अधिकार किसके पास है? तो मौलिक अधिकारों के निलम्बन करने का आदेश कौन दे सकता है? तो आपके पास यहाँ पर 19 का, 19 का क्या option right हो जाएगा? तो निलम्बन करने का आदेश कौन देगा? जैसा कि हम लोग पहले इसके पहले भी question में discuss कर चुके ह कि निलम्बन का अधिकार किसके पास है? समाप्त करने का अधिकार किसके पास है? तो राश्पत के पास यह right है. निलम्बन का आदेश कौन दे सकता है? राश्पती दे सकता है मौल अधिकारों को समाप्त करने से समझ देश. तो क्योंकि राश्ती अपातकाल लगाने का अध इसमें पूरी बारत नहीं किया जायागा उसमें पूरे भारत में उस समय को चेंजमेंन नहीं किया जाए गा नाखिल 3156 में भावोल साथंडु अगर जो कारे पाली या जो तो विवायाद की इस सित में राजिपाल तो यहां पर क्या राजपतिकार उपर आवज्यक प्रतिबंद कौन लगा सकता है पतिबंध लगाने का अधिकार किसके पास है संसद के पास है तो मौली का अधिकारों के में यानि आपने देखा संसोधन कर सकती है संसद और पतिबंध जो है पतिबंध लगाने का अधिकार किसके पास है तो संसद के पास है यानि 20 का 20 का कौनसा ओप्सन राइट हो ज जो मौलिक अधिकार है किसी बनाया जाते हैं वह मूल अधिकारों का प्रोटेक्शन करने के लिए जो व्यक्तिकी raiyat ुउपव के लिए। कि जो कारेपालिका है या विधाईका है कोई ऐसा कानून को ऐसा नियम लागू ना करे जिससे वेक्तिके मौलीक अधिकारों का हनन हो इसलिए मौलीक अधिकारों को संभैधानिक दर्जा दिया गया और मूल समिधान में मौलीक अधिकारों को लिखा गया था मौलीक अधिकारों को भागतीन के अंतरगत समाहित किया गया था तो यहाँ पर 21 जो कुशन है कि मौलीक अधिकारों का उद्देश ही क्या है तो मौलीक अधिकारों का उद्देश ही क्या है एक तरह से जो वेक्तिकल सुतंतरता है व्यक्तिकल सुतंतरता को शुनिशित करना यानि ये क्या है मौलिक अधिकार जो व्यक्तिकल सुतंतरता कैसे आपने देखा मौलिक अधिकारों में धर्मूल वंस जाती के अधार पर जैसे आटिकल 15 है आटिकल 15 में धर्मूल वंस जाती के अधार पर विभेद करने पर पतिश करनता है आर्टिकल 18 जो है आर्टिकल 18 जो है वो उपाधियों का अंत करता है उसी तरह से आपने आर्टिकल 19 देखा उन्नीस में क्या है छे प्रकार की सुतंता हैं अबाद विचरन की सुतंता बोलने की सुतंता वाखियों मविवक्ति की सुतंता सांत निरायुद समेलन करने की सुतंता ये आर्टिकल उन्नीस में छे प्रकार की सुतंता हैं तो इस तरह से आप देखते हैं यानि सोसर के विरु स्क Lunar junior both double option click sama तो संफ नेश्यन के सकती किसके पास प्रवर्तित का ऑप सन्स लें लागू करने की सकती तो लागू करेगा तो आपने रेका ता है जो संसत के संसत के पास सन्सोधन की सकती है उस में और जू उचफ़ नजी एड रगूर्ण जाने ने यानि यानि हाई कोट है और सुप्रिम कोट है है तो गन अब्ट आर्टिकल 226 के तहरे जासे होरे इस तरह से आपने देखा मूल अधिकारों को लागू करने के सकते किसके पास है सुप्रीम कोट और हाई कोट के पास डी ऑप्सन राइट हो जाता है नेश्ट कोशन आप देखेंगे भारती समिधान को प्रदत मूल भूत अधिकार जो है को निलंबित करने वाली सत्ता कौन सी है निलंबित यानि समाप्त करने वाली तो मूल अधिकारों को कौन समाप्त कर सकता है अभी आपने डिस्कस किया कि रास्पत मूल अधिकारों को समाप्त करेगा संसद मूल अधिकारों के संबने संसोधन करेगी यानि संसोधन करने की सकती आर्टिकल 368 के तहट संसद कर सकती है और सरवोच नयाले लागू करने का काम करता है तो निलंबन कौन रास्पदी यानि D option राइट हो जाता है यानि कौन सा ये question number कौन सा है 23 question तो 23 का D option जो है वो राइट हो जाता है नेक्स आप देखेंगे भारत में मौलिक अधिकारों के संबन में हम लोगे आपन next question क्या है भारत में मौलिक अधिकारों के संबन में निमनलिक वक्तवयों पर विचार केजे यानि मौलिक अधिकारों के संबन में कौन से तत्थ सही है तो यानि यहाँ पर first option पढ़ते है तो first option क्या है या राज्य कृति के विरुद्ध एक गारंटी है तो हाँ ये राज्य कृति के विरुद्ध जो है एक गारंटी है यानि क्योंकि अगर राज्य जो है राज्य में विधाईका और कारेपालिका होगी तो विधाईका और कारेपालिका अपने मन्मर्जी का कोई भ गुप अर्टिक प्रमच चाली कर 2021 स्भाघ सब्सक्राइब कर दोर यह विरुद यह और मौलिक अथिकार में死 Head जो है डिसका अदिकार मैं मौले ए कॉर्जक्व घंद में ऊधिकार में कौन से विचार इस वह है तो यह राजक्रत के सब्सक्कार ऐ गारंटी है और जो दूसरा option है कि यह समिधान के भाग तीन में सूचित हैं तो आपने देखा मौलिक अधिकार 12 से 35 वो भाग तीन में वड़ित हैं यानि एक और दो ऑप्सन तो सही हो जाते हैं नेक्स आप ऑप्सन देखते हैं कि यह समाजिक आर्थिक और राजनेतिक न्याय सुनिशित करते हैं तो समाजिक आर्थिक और राजनेतिक न्याय की बात नहीं की गई है यह यहाँ पर क्यूंकि मौलिक अधिकार पढ़ना है ना कि DPSP पढ़ना है डिरेक्टिव प्रिसिपल स्टेट पॉलिसी यानि DPSP में ऐसी बात कही जाती है तो यह जो है यह भाग तीन में वर्डित है राजिकरत के विरुद गारंटी है और यही दोनों सही है जबकि चौथा ओप्सन जो है USA में अधिकारों के बिल की भात नहीं है तो हमा जो है मौलिक अधिकार जो है वो कहां स विरुद गारंटी है और यह समिधान के भाग तीन में सूचित है यानि यहां पर फिर्स्ट ऑफ्सन लाइट हो जाता है जहां पर लिखा गया है एक और दो सही है तो एक और दो ऑफ्सन राइट हो जाता है next question है समानता का अधिकार भारती समिधान की किन 5 अनुच्छेदों में दिया गया है तो समानता का अधिकार यानि आप यहाँ पर जो आर्टिकल है 12 से 35 आर्टिकल उनको 6 भागों में बाटिकर पढ़ते हैं और यह जो 6 भाग है उनमें से पहला भाग जो है वो समता का अधिकार है समता का अधिकार कितने से कितने आर्टिकल तक समता का अधिकार है तो जो आर्टिकल हम लोग पढ़ते हैं 14 से 18 14 से 18 समता का अधिकार उसके बाद नेक्स आप देखते हैं स्वतंतरता का अधिकार स्वतंतरता का अधिकार जो है वो 19 से 22 आर्टिकल जो है वो स्वतंतरता का अधिकार है नेक्स आप देखेंगे सुतंत्रता के बाद सोशण का अधिकार यानि सोशण के विरुध अधिकार कौन से कौन आर्टिकल 23 और 24 आर्टिकल सोशण के विरुध अधिकार है नेक्स आप देखेंगे धर्म की सुतंतरता का अधिकार और धर्म की सुतंतरता 25 से 28 आर्टिकल में है नेक्स आप देखेंगे कि संसक्रती और सिच्छा संबंधी आधिकार कितने से कितने आर्टिकल तक 29 और 30 यानि संसक्रत और सिच्छा संबंधी आधिकार जो हैं समत्थिक अधिकार उचित समाप्टिक अधिकार को बोड़िकारों की स्रीनी से भटाया गया गया तो और पर आप से कुष्यन था चुछ सममानता का अधिकार आपने कितने से कितने आर्टिकल में देखा 14 सभानाधिकार संसकत और सिछा संव olmaz अधिकर संसकत और सिछा समद्रिकार किते तो सत्ता पर पून नियंतर लगाना यानि सत्ता यानि जो विधायल सत्ता है यानि विधायल मतलब विधी बनाने की और यहां से आप आर्टिकल पकड़ें आर्टिकल क्या है जैसा हम जानते हैं कि आर्टिकल 14 क्या कहता है विधी के समक्ष शम्ता विधी मतलब यहां पर क्या है विधायल तो आप पकड़ ले जाए ये वर्ड कि आर्टिकल 14 है विधी के समक्ष शम्ता और article 15 क्या क посто दर्म, मूल, वंस, जाधी और लिंक के आधार पर विभेध पर प्रतिशेद लगाता है जब कि article 17 क्या है अस्परसता कांत और article 16 क्या है लोक नियो जन्वे जो है article 16 लोक नियो जन्वे आउसर की संता के बारे में बताता है आर्टिकल 16 तो इस तरह से यहां पर right answer क्या हो जाता है? राइट answer हो जाता है यहां पर 14 यानि विदी के समक्षमता कानून की नजरों में बराबर जो है समानता देखी जाएगी तो विधायन सत्ता पर पूर्ण यंतर कौन लगाता है? तो आर्टिकल 14 तो यहां पर question number 26 26 का a option right हो जाता है next question हम लोग 27 डिसकस करते हैं 27 number तो यहां पर आप देखेंगे 27 number question तो यहां पर आप देखेंगे कि भारती समिधान की प्रस्तावना भारती समिधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त समाजवाद सब्द को निमलिखित में से किस अनुच्छिद या अनुच्छिदों के साथ मिलकर पढ़ने से सर्वोच नयाले को समानकारे के लिए समान वेतन का मौलिगतिकार दिया गया है तो समानकारे के लिए समान वेतन वो किस आर्टिकल में है? यहाँ पर कोशन ध्यान से पढ़ेंगे कि समाजवाद, समाजवाद सब्द भी है, तो समाजवाद सब्दों को निम्लिकते वैसे किस अनुच्छे या अनुच्छिदों के साथ मिलकर पढ़ने से जो सुप्रीम गोट है, सरवोच नयाले को समान कारे के लिए समान वेतन, तो आप जानते हैं, आटिकल सोला क्या कहता है, कि लोक नियोजन में औसर की समता, यानि लोक नियोजन में सबको बराबरी का धिकार दिया जाए, लोक नियोजन में औसर की समता, सबको बराबर औसर दिये जाए, इस्त्री, पुरूस, स्टी, सबको बराबर की बात की जाती, ल समाज में किसी के खिलाफ यानि लोग नियोजन में सरभाईव करने के लिए लोगों को किसी भी अधार पर भीदवाओं नहीं किया जाएगा, तो लोग नियोजन में औसर की समता सबको समान औसर उपलब्द कराया जाएगा, यह भी समाजवास से रिलेटर था, फिर 15 में आप से जाथ की अधार पर विबेद नहीं किया जाएगा, यह भी समाज के अंदर होगा, उसकी बाद आपने देखा आर्टिकल 14, तो आर्टिकल 14 क्या है, आर्टिकल 14 जो है, वो विधिके समक्षशमता, यानि कानून की नजर में, विधिके समान, सबके लिए समान कानून लाग हैं, तो यानि 27 का, 27 का सी ऑप्सन राइट हो जाता है, नेस्ट कोशन आप देखेंगे, नेस्ट कोशन है, विधिके सामने समता, अभी मैंने डिसकस किया, कि विधि, यानि कानून की नजर में सब बराबर हो, कानून की विधि, जो है, सबके लिए समान कानून लागू हो, कोई भी अमीर हो, गरीब हो, सबके लिए समान कानून की वैस्ता के जाए, यानि अगर मुर्त्यों के लिए, एक बड़े से बड़े अधिकारी हो, आगर वही सजागा प्रावधान है, जो एक गरीब रिक्सा चलाने वाले को होगा, यानि विधि की नजर में सब बराबर है तो विधि की समता, विधि की सामने समानता किस आर्टिकल में है, तो यानि यहाँ पर आर्टिकल नहीं पूछा गया, जबकि आर्टिकल है 14 और यहाँ पर आप्शन है, कि यह नागरी का धिकार है, सामाजी का धिकार है, आर्थी का धिकार है या राजिनती, तो आपके आप पता हैं कि यह जो विधी है कानून है विधी के सामने समानता यह कैसा अधिकार है यह मुलभूत कैसा अधिकार है तो आपका अंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका अंसर यानि 28 का कौन सा अप्शन राइट हो जाएगा यह एक नागरी का अधिकार है नागरी का अधिकार ह चुवा चुद उन्मूलन से समदिद है पर विबेद नहीं किया जाएगा अर्टिकल उठारा वह उबाधियों के अंदर से समदिद है तो यहाँ पर छुवा छूत उन्मूलन, छुवा छूत को हटाना, पत्बंदित करना या मना करना ये किस आर्टिकल में है तो आर्टिकल 17 जो की अस्परसता के अंदर से संबंदित है यानि 29 का C option राइट हो जाता है नेश कोशन है निमलिखित में से भारती संबिधान के कौन से अनुच्छेदों में किसी भी रूप में अस्परसता निसेद के लिए प्रावधान है यानि भारती संबिधान में कौन से अनुच्छेद है जो अस्परसता को रोगते हैं अस्परसता यानि छुआ छूत के खिला सुतंत्रताय प्रदान की गई हैं कौन-कौन सी सुतंता हैं अबाद विचण की सुतंता सांत निरायुद सम्मेलन करने की सुतंता वाकियुम अभिवक्ति की सुतंता व्यापार करने की सुतंता तो यह जो सतंत्रताय हैं वो आर्टिकल 19 के तहत दी गई हैं तो यहाँ पर समानता का अधिकार भारतियों के लिए शुनिशित करता है तो समानता का अधिकार भारतियों के लिए कैसी समानता का को शुनिशित करता है धार्मिक समानता समाजिक समानता और आर्थिक समानता यानि कैसी समानता का अधिकार जो है वो भारतियों के लिए कैसी समानता का अधि चाहिए यानि आप देखते हैं कि वर्तमान समय में कंडिशन क्या है कि 90% पैसा जो है वो 10 लोगों के पास है यानि 10% लोगों के पास जो भारत का 90% पैसा है और जो बाकी बचे जो 90% लोग है उनके पास भारत का 10% पैसा है तो इस तरह से आप देखते हैं कहा तो गया है कि आ वास्विक कारण आप देखते हैं वास्विक्ता में ये आर्थिक समानता कहीं दिखती नहीं है तो आप देखेंगे यहाँ पर लेकिन जो भारत का तो समानता के भी बात की जाती है तब इसी की वेसेश समानता के बेसेश पर आपने देखा कि विदी के समानता पर जो को शौई टेह डीगे और इसी तरह मूल वन START lige कि यहाँ वीतल नहीं जाए गाएगा, इसी के तहब आपने देखा, सोला के तहट जो है यानि सभी नौकरियों में लोगों को सरवाइब करने के लिए औसर की समानता दी जाएगी तो समाजिक समानता की बात की गई और धार्मिक समानता यानि किसी भी धर्म को मानने के लिए यानि आर्टिकल पचीस, आर्टिकल पचीस किसे समंदित है, आर्टिकल पचीस जो है, वो धर्मिक समानता से समंदित है, क्या है आर्टिकल पचीस, तो आर्टिकल पचीस क्या कहता है, किसी भी धर्म को अबाध रूप से मानने, पचार प्रसार करने की सुदंता दी जाती है, यानि धर्मिक सुदंता की बात की गई फिर समाजिक सुदंता में आपने देख लिया समाजिक समानता में 14, 15 और 16 आर्टिकल आपने देखा समाजिक समानता की बात करते हैं उसी तरह से आपने देखा जैसे आर्थिक समानता आर्थिक समानता यानि जो ज्यादा तर जो पैसा है वो लोगों के बीच जो है समान कारे के लिए समान बेतन तो समान कारे के लिए एक तरह से समान बेतन जो मुल भावना निकल कर आई थी वो इन्ही से जो है आर्थिक समानता और समाजिक समानता इन्ही का पंडाम शुरूप की अंतरगत्र जो भारत सरकार है भारत रत्र और पद्र बिशण जो है ये उपाधियां समातति के जाती है तो और charal 18 फारプाधियों के अंत से सम्धनित है जैसे बंकिमादन चेडंत ऑञे उपाधियों का अंत है उपाधियों की उपाधियों हो यान जो है Florence Nightingale तो आप देखते थे ऐसी ऐसी उपादियां दी जाती थी Robert Hood तो यानि यहाँ पर आप देखते हैं कि कुछ उपादियां जो वड़ के साथ लगा दी जाती थी उन उपादियों को समाप्त किया गया पहले आप क्या करता थे मान नी श्री तो इस तरह से इन उपादियों को समाप्त करने बाद लोगों समान के साथ जीने के Mayo जो है उनके अच्छे कारी के लिए पुरसकार देना स्टार्ट किया और पुरसकार कौन-कौन से जैसे भारत रात्राटर पुरसकार पद्विवूशन जो हैं इनसे अलंकरत किया गया इनसे सुसोभित किया गया उपाधियों को समाप्त करने के बाद तो इस तरह से आपने दे पद्विवूशर जैसी जो है अलंकरण दिये जाते हैं तो इस तरह से आपने देखा आर्टिकल 18 जो है और आर्टिकल 18 से उपाधियों का अंत कर दिया गया उपाधियों का आंत आर्टिकल 15,ijal. आठिकल एक इसından किया जाता है और इसके तेह जो हैDas से चौदा स किभालकों को निशुल्क और अनिवार चिछ्षा का प्रावधान किया जाता है, किस आठिकल कित है तो आठिकल 21 का कित है और आर्टिकल 21 किस से संबंदित है प्राण और देहिक सुद्रता से संबंदित है जबकि आर्टिकल 30 किस से संबंदित है तो आर्टिकल 260 के विरुद्ध समता की बात करता है यानि यहाँ पर आपको मैंने अर्टिकल के तिसली आहेता जब भी आप नाम ले उबादिया नाम ले उपाधियों के साथ आर्टिकल अठारा नाम ले असपरसता आपर आपसे कहता है कि यानि आपने देखा कि महत्मागांदी के साथ बहृत बड़ा इंसिडेंट हुआ था कि आपने देखा था कि गोरे लोगों ने यानि उन्हें अपने रेल की डिब्बे से उतार दिया था तो यानि उस चीज को समाप्त करने के लिए एक तरह से प्रत्रा था था यानि यानि ये कौन्सा कोशन है ये 33 नंबर तो 33 नंबर का बी option राइट हो जाता है, 33 नमबर का, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हम लोग बेसिकली और भी option देख लेते हैं, कि यहाँ पर 1995 में पारित अस्पसत्ता अप्राद धनियम को वरतमान समय में किस नाम से जाना जाता है, तो वरतमान समय में आपके पास option है, नागर सन्रचड़ दिनयम और सिविल अधिकार सन्रचड़ दिनयम, तो यहाँ पर बी यार तो अजयाता है नामसपसुनियμε को वरतमा sudah के लूँ जिन भी अपके व हाँ परनमान sector भी, सुपनान समय में नापके पनल्मान समय में डिनीम डिन्यम डादला है, नाहता है झाले नाप। नागरिक अधिकारों का रच्छा दिनियम तो इसे क्या नाम दिया जाता है नागरिक अधिकारों का रच्छा दिनियम नागरिक अधिकारों का रच्छा अधिनियम तो इसे क्या नाम दिया जाता है नागरिक अधिकारों का रच्छा अधिनियम तो यहाँ पर क्या हो जाएगा यहाँ पर सिवील अधिकार एक तरह से क्या कहेंगे सिवील अधिकार सन अधिनियम यानि आप यहाँ नागरिक देखकर confused नहों तो यहाँ पर आप कहाँगे civil अधिकार सन रच्छड़ा दिनियाँ क्योंकि इसका क्या नाम दिया गया था नागरिक अधिकारों का रच्छा दिनियाँ तो D option right हो जाता है Next question हम लोग discuss करेंगे Next question है धर्म के आधार पर विवेद धर्म के आधार पर विवेद नहीं किया जाएगा Article 15 के आधार पर आप देखते हैं कि धर्म के आधार पर विवेद आप ने देखा था जो मौली का अधिकार है 12-35 आठिकल उन्हें 6 वर्गों में डिवाइड किया गया था और 6 वर्ग कौन-कौन से जहां जिसमें समानता का अधिकार या समताक अधिकार था उसमें 14-18 आठिकल आगये थे फिर स्वतंतरता के अधिकार में 19-22 आठिकल आ गए थे सोशन के विरुद अधिकार में 23-24 आठिकल आ गए थे इसी तरह से आपने देखा सोशन के विरुद अधिकार उसके बाद आपने संसकत और सिछा का अधिकार आपने देखा और समयधानी कुपचारों का अधिकार देखा तो इस तरह से आपने जो 6 अधिकार यानि 6 भागों में डिविजन देखा था तो यहाँ पर क्या कोशन है कि जो आर्टिकल 15 है आर्टिकल 15 का एक मूलबूत अधिकार है वो जो किसके अधिन दिया गया है तो आर्टिकल 15 चुकि आपने 14 से 18 क्या देखा समता का दिकार तो आर्टिकल 15 किसके अंदर गता आ गया समता या समानता का दिकार तो D option यहाँ पर राइट हो जाता है तो यह question number है 34 34 का कौन सा option राइट हो जाता है तो 34 का D option राइट हो जाता है नेस्ट कोशन आप देखेंगे नेस्ट कोशन है निमलिखित में से निमलिखित अनुछेदों में कौन भिन वर्ग में आता है यानि निमलिखित अनुछेदों में कौन भिन वर्ग में आता है तो अनुछेदों में तो यानि अनुछेद आपने देखा कि आर्टिकल 14, 16, 15 और यह समता के अधिकार में आ गए, यानि एक वर्ग में आ गए, समता के अधिकार में, फिर नेक्स आपने देखा 19, यह दूसरा वर्ग था, जो की स्वतंतरता का अधिकार था, तो यानि कौन सा इस वर्ग में नहीं आता है, यानि कौन सा भिन है, तो इस तरह से कोशन बनता है, यानि आपसे कोई भी आर्टिकल उठा कर दे दिया और पूछा कौन इसे भिन वर्ग में आता है तो कौन भिन वर्ग में आता है तो यहाँ पर आपने देखा आर्टिकल 19 जो है वो भिन वर्ग में आ रहा है यानि ये तीनों एक ही वर्ग है समता के अधिकार के है नेश कोशन है नेश कोशन है भारती समिधान में निमलिखित में से किस में भारती सर्वोच नयालय को समानकारे के लिए समान वेतन का मौलिक अधिकार प्रदान करने का सच्छम बनाये गया है तो समानकारे के लिए समान वेतन किस आर्टिकल के थहते ये बात कही गई है तो आपने देखा कि समाजवादी सब्द जो है यानि समान कारे के रिए समान वेतन जैसे आपने देखा आर्टिकल 16 तो आर्टिकल 16 किसके बारे में था लोक नियोजन में औसर की समता तो एक तरह से ये समाजवाद में समानता को बढ़ावा देने के लिए था उसी तरह से आपने देखा आर्टिकल 14 आर्टिकल 14 क्या था विदी के समक्षम था यानि कानून की नजर में सबको बराबर हो ये भी समाजवाद को रिपेजन कर रहा था तो इस तरह से आपने देखा कि समिधान की प्रस्तावना में जो समाजवादी वर्ड है आर्टिकल 14 है और आर्टिकल 16 ये तीनों क्या हैं ये दी ओप्जन राइट हो जाता है ने अस्ट कोशन हम लोग डिसकस करेंगी 37 नमबर कोशन और 37 नमबर कोशन है चननाइ राज बनाम चम्पकम दोरायराज अनकेश और इसके बारे हम लोग कल डितेल देखने वाले हैं चमपकम दोरायराजन केस क्या था और राकेश थोपर ब पर नाम केस किया था तो इनके बारे में हम लोकल डिटेट में देखेंगी यहां पर कुशन है जो चन्नई राज्य था चन्नई राज्य बनाम चंपकम दोरायराजन केस जो था वो भारती सर्वोचिनेले के निर्ड़े में कि परणाम के अनुसार निम्लिकित में से किस मौली अधिकार में संसोदन यानि किस मौली अधिकार से संसे क्यार तो उसने कया किया था वो रिजर्वेशन चैनि उसमें यह कहा जा रहाए था कि अगर घुक आप सिमांता क bạn कि दिया गया है यानि यह जो नगे Call卡 जोहां रोग ने शीया ठिटिया गया है तो अ वे sudah स्वाह यहां पर आप देखेंगे जो चंबपकंदोराहिराजन केसषा, बइसक्लि में किस सब्सक्राइवर के सब्सक्राइब हो, जो कैस ने बूराहि रेजर वेल्एम प्रोसेस S संसोतित किया गया तो यहां पर आप देखेंगे जो भेध भाओ के विरुद्द अधिकार तो भेध भाओ के विरुद्द अधिकार क्योंकि जो चंपकम धुराये रेजनम केस है वह बेसिकली कास्ट-based जो कास्ट-based reservation से संबनित है यानि कि government exam में government job में और जो लोगों को कास्ट-based reservation प्रोवाइड कराया जा रहा था उससे यानि इससे लोगों ने क्या कहा इससे हमारे मोल अधिकारों का जो हनन हो रहा है क्योंकि इससे हमारे जो आर्टिकल 16 है आर्टिकल 15 है कि आप कह रहा है धर मूल वनसजाद की आधार पर लिंग की आधार पर भ सर्वोचनले की नेर्णय के पड्राव सरूप जो सर्वोचनले ने ये निर्णय दिया सर्वोचनले ने दिया कि हां आर्टिकल 16 और आर्टिकल 15 जो इनका हनन्होचार है的話 जो वर्डिक्त आती है सुपरीम कोड नेयंता है कि हां ब्रेजर्वेशन नहीं होना चाहिए तो या जो है सुप्रियम कोड जो है delay अगर जब कभी in cases the and मौण अधिकारों में conflict होता है तो किसको priority दी जाएक तो किसको priority दी जाएगी तो मोल अधिकारों को priority दी जाएगे यानि मौण अधिकारों को fundamental राइड से कहीं भी बना जो है कहीं पर भी यानि इनका हनन नहीं होना चाहिए तो इस तरह से आप देखते हैं विरुद्धिकार बी ऑप्सन राइट हो जाता है और इसे आप कल बहुत अच्छे से भी समझेंगे इसके टेटेल लेक्चर के बारे में फिर नेक्स आप देखते हैं इभारत में समाचार कि इसे समझेट है तो आप जब देखते हैं इभारत में समझेट है तो क्यूकि आर्टिकल 19 जो है और अभिवयक्ति की समझेटर्त प्रेस को आएगी और प्रेस को आप जानते हैं चोथा जो है स्थंब वाना जाता है चोथा pillar माना है तो यहां पर आप क्या देखेंगे ए क फस्का में प्रत्याभूत अभिवक्त के व्यापक स्वातंतर में नहीं थे, सी ओप्सन है सम्विधान के अनुछे 361 का के उपवंधू द्वारा प्रत्याभूत है, और फोर्थ ओप्सन है देश में विदिके सासन के प्रवर्तन से ही उदभूत होता है, तो यहाँ पर समाचार पत्रों की सुधनता, बेसिकली किससे सम्विधान के अनुछे 19 का में विशेश रूप से उपद्दित है, कि हमें समाचार पत्र हो गए या किसी को भी अपनी अभिवक्त किया जाती है, चाहे वो प्रिंटिंग प्रेस हो या फिर जो कोई भी मैग्जीन हो, कोई भी पत्र का है, वहाँ पर अपने विचारों को व्यक्त करने की सुधनता है, नेक्स आप देखेंगे, भारत का समिधान इस प्रेस की आजादी की विवस्थान नहीं करता है, भारत का समिधान प्रेस की आजादी की विवस्थान नहीं करता है, किन्तु यहाँ आजादी अंतर नहींद है, किस आर्टिकल में अंतर नहींद है, यानि आप देखते हैं आर्टिकल उननीस, आर्टिकल उननीस का में क्या है, कि हमें बोलने की सुधनता दी गई है तो एक तरह से प्रेस की भी यहाँ पर सुधनता है कि वो चाप सकती है लेकिन यहाँ पर रिस्ट्रिक्षन भी लगाया जाता है और इसके थुरू जब रिस्ट्रिक्षन लगाया गया परथम समिधान से सुधन में कि जो है कुछ हदार जिससे अगर मित्रवत देशों के साथ अब महुनारे संबंध हो रहे हैं, भारत के संबंध यह 낮 फिर कुछ हैसा बोलने से कुछ हैसा शापने से जिससे जो देसकी की अकंटप्रा प्रभावितों रही देश को असुरच्छा का खतरा हो रहा है, तो उस condition, उस सिस्टिद को आप नहीं चापेंगे, वहाँ पर आपको जो है, वहाँ पर इस स्ट्रक्शन लगाया जाता है, तो इस condition में आप देखेंगे, कि प्रेस की आजादी की वैस्था नहीं करता है, किन्तु यहाँ आजादी क सम्विधान की अनुछेद 19 के अंतरगत कितने प्रकार की सुदंता हैं, तो आर्टिकल 19 के अंतरगत कितने प्रकार की सुदंता हैं, 6 प्रकार की सुदंता हैं, कौन-कौन सी 6 प्रकार की सुदंता हैं, तो यहाँ पर आपने देखा वाक्यों अभिवक्ति की सुदंता, स्वान यानि 7 में से 6 सुतंताइं बची हैं और 17 सुतंता जो कि संपतिक अधिकार था उसे हटा दिया गया है, 19 F आर्टिकल को हटा दिया गया है, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि मूल अधिकार, मूल अधिकार से संबंदित सम्विधान के अनुचिय दूनीस के अंतरगत, कितने प 40, तो 40 कोशन नंबर का C option, 40 कोशन नंबर का C option राइट हो जाता है, कि 6 प्रकार की स्वतंताइं हैं, नेस्ट कोशन है, स्वतंतरता का अधिकार सम्विधान के किस अनुचिय दूनीस के अनुचिय दूनीस में ही 6 प्रकार की स्वतंताइं, यानि 19 से 22 आठिकल जो है, वो तो यहां पर राइट अंसर B हो जाएगा, स्वतंता का अधिकार किसे सम्विधेत हैं, तो स्वतंता का अधिकार अर्टिकल 19 से 22, 41 का B option राइट हो जाएगा, तो dear experiment, मैं आपसे कहना चाहती हूँ, कि अगर आपनी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब और जादा से जादा से शेयर कर दें और बैल आइकन को प्रेस कर दें जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करेगी, तो आईए डिसकर्स करते हैं, नेस्कोशन है, नेस्कोशन है, अनुच्छेद 19 में वड़ी स्वतंता हैं, जो हैं, वो किसको प आटिकल 19 में क्या आता है, चैप्रकार की स्वतंता है, कि कोई व्यक्ति, जो है, कुछ भी बोल सकता है, यानि वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंता है, सांत्य और निरायोध सम्मेलन करने की स्वतंता है, संग बनाने की स्वतंता है, अबाद विचरन की स्वतंता है, निवा बाती समयधान के नेस्स कोशन है भाती समयधान का अनुच्छे देकीस जो है एकीस में नेम लेकित में से किसके विरुद सनरचर पदान करता है यानि आडिकल इकीस जो है वो किसके विरुद सनरचर की बात करता है तो किससे सनरचर प्राप्त करता है तो आडिकल इकीस क्या है तो किस से सनचर प्रदान करने की यानि 43 का D option राइट होगा कारे पालिका और विधाई का दोनों के विरुद दोनों से विरुद जो है हमें सनच्छर प्रदान करता है आर्टिकल 21, कारेपारिका और विधाई का दोनों के विरुद सनच्छर किसमें प्रदान के जा रही आर्टिकल 21 में, तो D option यहाँ पर राइट हो जाएगा 43 का D option, कारेपारिका और विधाई का दोनों के विरुद नेश कोशन है यानि आपने देखा 21 में ये है और 21 का में आपने देखा 21 का में 21 का को 86 समिधान से सुधन 2002 में जोड़ा गया और 6-14 वर्सक के वालकों के लिए निसुल्क और अन्वार सिछा का प्राधान 21 का आर्टिकल के तहट मूल अधिकारों में डाला गया नेश कोशन यहाँ पर हम लोग डिसकस करते हैं नेश कोशन है 44 नंबर कोशन भारत के समिधान का निमलिखित में से कौन सा अनुचित प्रेस की सुधन तो प्रेस की आजादी बोलने की आजादी वाका और अभिवक्ति की आजादी किस आर्टिकर में है आर्टिकल 19 ये option राइ वो सिर्फ और सिर्फ केवल भारती नागरिकों को प्राप्त है तो नागरिकों को सुधन तता संबंधी कौन सा अधिकार है तो आपने देखा कि उन्हें बोलने की आजाती है यानि भासाण और विचार करने की आजाती है अबाध विचरन की यानि घूमने की आजाती है फि तो सरकार के विरुद सड़े अंत करने की भी सुतंता नहीं है, यानि कौन से यहाँ पर है क्या सुतंता संबंदी सही अधिकार कौन सा है, तो सही अधिकार जो है, यहाँ पर घूमने की सुतंता तो है, लेकिन विदेश में घूमने की सुतंता नहीं, तो C option right हो जाता है, next question है, next question है, press की सुदंधरता किस अधिकार में नीद है, तो press की सुदंधरता किस में है, तो अभिवेक्ति की सुदंधरता में press की सुदंधरता यानि B option right हो जाता है, भाषण सुदंधरता ही अभिवेक्ति की सुदंधरता है, बोलने की सुदंधरता या press क बी ऑप्सन राइट हो जाता है नेस्ट कोशन है निम्लेकित में से कौन मौली का धिकार नहीं है तो मौली का धिकार क्या नहीं है तो आप जानते हैं कि बोलने का धिकार है अभिवेक्ति के आजादी हो गया वैवसाय का भी अधिकार है और इसके बाद आप देखते हैं धर्म का भी अधिकार है कि किसी भी धर्म को मानने का अधिकार है कोई किसी भी धर्म को मान सकता है किसी भी धर्म के पर तरश्था नहीं बढ़ती जाएगी लेकिन यहाँ पर हरताल पर जाने का अधिकार 47 का C option जो है वो मौली का अधिकार नहीं है हरताल करने का अधिकार नहीं है इ पॉलिक अधिकार नहीं है, 47 का C option राइट हो जाता है, नेस्ट कोशन है, भारती समिधान का कौन सा अनुचित व्यक्ति के विदेश यात्रा के अधिकार को सनरचित करता है, कौन सा अनुचित, तो आर्टिकल 48 जो बेसिकली है, यानि आपने देखा जब आपने, क्योंकि आप आर्टिकल 14 देखें, तो विदिके समक्षमता की बात करता है, आर्टिकल 19 देखा, तो भारत में, यानि भारती नागरिकों के स्वधनता की बात करता है, कि वो अबाद घूम सकते हैं, विचर्ण कर सकते हैं, लेकिन जो आर्टिकल 21 है, आर्टिकल 21 क्या कहता है, प्राण औ और धहिक सुदनता तो यह बहुत वास्त है और प्राण करने का जो राइट है और विदेश यात्रा की अधिकार Kyoto आधिकार में भी आपकी रच्छा करेगा सरच्छण पदान करने का अधिकार है तो 48 इसका C option राइड हो जाता है आर्टिकल 21 और इसके variation को आप समझ पा रहे होंगे I think फिर next आप देखेंगे question, next question है निमलिखित वक्तवियों पर ध्यान दीजी निमलिखित वक्तवियों पर ध्यान दीजी तो आपका option है किसी को रास गीत गाने के लिए बात नहीं किया जा सकता यह बात सही है, क्यों नहीं किया जा सकता क्योंकि वाक, स्वतंत्र और अभिवेक्ति के अधिकार का उलंगण होगा तो अभिवेक्ति यानि अभिवेक्ति के अधिकार का उलंगन तो यानि यहाँ पर 49 जो कोशन है यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि आठिकल 19 जो है वो वाक और अभिवेक्ति की स्वतंता देखता है लेकिन किसी को बात दे नहीं करता है तो यहाँ पर जो है वो इसका उ यानि अन्ता करना और धर्म को अबाद रूप से आचर और पचार करने की सुदंता की अधिकार का उलंगन होगा तो यानि यहां पर थर्ड़ा ओप्सन देखते हैं कि राश्ची गीत गाने के लिए किसी को बात दे करने वाला कोई विधी को बंद नहीं बनाया गया है और यह कौंछा सही होया ओप्सन जो बेसिकली इस स्टेटमेंट को जस्टिफाई कर रहे हैं इस स्टेटमेंट से रेलेट लग रहे हैं कि राश्ची गीत गाने के लिए बात नहीं की आजा सकता क्यों कि वाका और अभिवक्ति की सबको आजा दी हैं और सभी को अपने धर्म के एक इस आधार पर एक और दो ऑप्सन जो है वो बिल्कुल राइट है इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग नेस्ट आप देखेंगे यानि राइट हो जाता 49 का नेस्ट कोशन है नेस्ट कोशन है निम्लिकित में से किन्हें सर्वोच नेले ने मौलिक अधिकार के रूप में मान्य समान कारे के लिए समान वेतन को सरचर पदान कर रहे हैं इस स्टेटमेंट को सही साबित करने के लिए एक तरह से लिखे गए फिर उसकी बाद आप देखे हैं मौलिक अधिकार में मान्यता तो खिसको आवास का दिकार यानि आप कहीं भी आवास बना सकते हैं आर्टिकल 19 के सुदनता है नेक्स आप देखेंगे विदेश यात्रा का दिकार आटिकल 21 के तहट आपने देखा था अर्टिकल 21 में जो प्राण और दहिक सुदनता है उसमें आपने डेखा था जब विदेश में कोई व्यक्ति जाता तो उसका सन अच्छन उसके प्राणों की रच्छा उ जाता है और उसकी बात हम लोग कोशन पर discussion कर लेते हैं हम लिए fifty one number question तो यहां पर आप देखेंगे fifty one number question हम लोग discuss करेंगे ठीक है तो यहां पर 51 number question डिसकस कर लेते हैं तो यहां पर पहला question है fifty one number fifty one number भारती सम्वीधान्वे प्रदत स्वतंतरता का जो अधिकार है, स्वतंतरता का अधिकार किस आर्टिकल में, आर्टिकल 19, कितने प्रकार की स्वतंता है, छे प्रकार की स्वतंता है, यानि स्वतंता का अधिकार के संबन्द में, कौन सा कतन सत्य नहीं है, तो नहीं है, यानि भारत में भ्रमण करने की सुदंता है, संग बनानी की सुदंता है, अभिव्यक्ति की सुदंता है, तीनों तो सही हैं, तो यहाँ पर क्या है सुदंता का धिकार में कौन सन नहीं है, तो नहीं है, यानि इनमें से कोई नहीं, तो 51 का D option राइट हो जाता है, फिर यहाँ पर नेक्स आप देखेंगे, यानि यहाँ पर आप वड़ देखेंगे, यानि इनमें से कोई नहीं, तो हम बिसिकली लगा सकते थे, लेकिन यहाँ पर एक वर्ड ध्यान दे अबाधित लिखा है आबाधित यानि यहाँ पर क्या लिखा है भाषण वा अभिवेक्ति की आबाधित सुतंता तो भाषण और अभिवेक्ति की आबाधित सुतंता नहीं है यानि आप कुछ भी बोल कर चले जाए तो ऐसी आजादी यह नहीं दी गई ऑन कोई मितर देश पर फारा इंपध्र देश पर पर इफेक्ट पर इंपड़ता तो आप वैसा कुछ नहीं बोल सकते उसस्तमध में आपके अभिवक्त पर रोक लगाई जाएगी और नेक्स आप देखें दूसरा फैक्ट है कि आप ऐसा कुछ नहीं बोल सकते जिससे देश की अकंड़ता और अच्छुरता पर कोई जो है बुरी निजर पड़े या फिर एक तरह से अच्छुरता प्रभावित हो तो इस तरह से ये रिस्टिक्शन लगाया जाते हैं तो यह अपर आइट हो जाता 51 का अप्शन राइट होगा फिर नेक्स कोशन हम लोग डिसकस करते हैं तो सोचन के विरुद्धधिकार जो है आर्टिकल 23 और 24 आर्टिकल 23 और 24 क्या है तो आर्टिकल 23 बिसिकली किससे समद्धित है तो आर्टिकल 23 और 24 किससे समद्धित है तो आर्ट तो आर्टिकल तेस क्या है आर्टिकल तेस जो है वो मानो दूर्वयपार मानो दूर्वयपार और बेगार मानो दूर्वयपार और बेगार पर रोक लगाई जाती है किस पर तो मानो दूर्वयपार और बेगार बेगार क्या होता कि यानि आपके काम कराया जाए लेकिन आपक से मानद दूर व्यपार और वेगार पर रोक लगाई जाती है किस आर्टिकल के ताहट आर्टिकल 2000 कि से सम्वनुथ 25 सब् würden है आर्टिकल 24 से सम्मंदित है आर्टिकल 24ust के अंत्रगत र मतवने, जो 14 52 नमबर कोशन क्या था समिधान की किन अनुच्छीदों में 160 के विरुद अधिकार वड़ित है तो 160 के विरुद अधिकार किसमें दिया गया है 2324 अर्टिकल 2324 C option right हो जाता है और 14-18 समता के अधिकार है समता की साधार पर विदी के समक्ष समता होनी चाहिए और कानून की नज समता है और 25-30 तो यानि आपने देखा था जैसे की 19-23 शोबेश है सोशड के विरुद अधिकार को बताते हैं उसके बाद 25-28 जब जाते हैं तो 25-28 धार में फटन दता है और जो 29-30 जो 29-30 आर्टिकल है वो संसक्रति और सिच्छा के अधिकार से सम्मधित है तो यानि यह फिलहाल यहां पर सोशड के विरुद अधिकार की बात की गई थी तो यहां पर 23-28 शोबीस आर्टिकल के सम्मधित हैそんな in 정 यानी 24 Article आर्टिकल जो है वो बालस्रम के बारे में बताता है, और बालस्रम क्या है कि बच्चो को 14 वर्थ से कम बच्चो को कारखाने में नहीं न्यउक्त किया जाएगा, उन्हें अगर पढ़ने कुछ इनकी उमर है और इनिटे पढ़ने भेजा जाएगा, तो इस तरह से ये बच्चों की सोसर से बजाता है आर्टिकल 24, फिर D option right हो जाता है, नेस्ट कोशन है यहाँ पर भारत की सम्विधान के अंतरगत किस आयू के बालक को किसी खानिया अन्य संकट में सेवा में लगा जाने से प्रतिशेद है, तो आपने देखा 14 वर्षे कम बच तो जब तक उसकी आयू, जो है वो 14 वर्ष है, यानि 14 वर्ष से कम बच्चा है या 14 वर्ष की आयू का है, तो उसे तब तक उसे किसी खारकानिया फैक्टरी में नहीं लगाया जागा, तो 55 का B option right हो जाता है इस बेसे पर, नेक्स कोशन डिसकस करते हैं, नेक्स कोशन है भा जिस स्टेट के समख्ष, उपस्षित करना होगा, तो आप जानते हैं, जब किसी व्यक्ति को गिरफतार किया जाता है, बंदी बनाया जाता है, तो सबसे पहले, यानि व्यक्ति जो है, वो अपनी जो गिरफतारी का कारण जानेगा, उसको अधिकार है, उसको मौलिक अधिक वारंट दिखाएं तभी गिरफ़तारी का अधिकार है उसे यानि तो वह वारंट दिखाएगा और अगर इन केस आपको पकड़ के ले जाता है अगर पुलिस पकड़ कर ले जाती है तो आपके पास आपका मौली का धिकार है कि उसको आपको 24 घंटे के अंदर 24 घंटे में बज़ी की मज़िश्टेर के समख्ष उपसित करना होगा किसी गिरफतार किये गए या बंदी किये गए वेगदिकों कितने घंटे कंदर 24 गंदर इस बेसे पर 56 का बी ऑप्सन राइट हो जाता है फिर नेक्स कोशन हम लोग डिसकस करते हैं यारी यह किस आर्टिकल में है यह क बजेस के तए आर्टिकल बीस में क्या होता है कि हैंगर कोई वेक्ति गिरफतार किये जाता है अंधिकल 2050 के तहत तो अपराध के लिए पराध के लिए और harij किरिया वेक्ति को कानूनी अधिकार पर ही दंदित किया जाता है और एक आपराध के-अपर ही सजा किस आपराध team के लिए एक ही सजा का प्रावधान है आर्टिकल 20 के तहट क्योंकि आर्टिकल 20 कहता है अपराधों के सम्मध्ध में दो सिद्ध जो है उससे सनच्छर व्यक्ति अपने आपको प्रोटेक्शन देगा कैसे कि गिरफ्तार किये गए व्यक्ति को कानूनी आधार पर ही दंडित कर सकते हैं कि कितना किस सजा के लिए प्रावधान है फिर उसके बाद नेक्स जो है एक अपराध के लिए एक ही सजा दी जाएगी तीसरा क्या है किसी भी व्यक्ति को अपने विरुद गवाही देने के लिए बाद नहीं किया जाएगा और इस प्रावधान कियता है जो है गिरफतारी से संरच्छन तो गिरफतारी से संरच्छन आर्टिकल 22 के साधार पर यानि यहां पर यह बताया जाता है कि अगर कोई वेक्ति गिरफतार किया जाता है तो उसे 24 घंटे के अंदर मजिस्टेट के सम्मुग प्रसुत करना होगा 24 घंटे के अंदर क्या होगा गिरफतार किये गए व्यक्ति को मजिस्टेट के सामने प्रसुत करना होगा दूसरा दिरिजन अगर किसी व्यक्ति को गिरफतार कर रहे हैं तो उसको गिरफतारी का कारण बताना होगा यानि वेक्ति को गिरफतार किये गए वेक्ति को गिरफतारी का कारण बताना होगा पुलिस को नेक्स आप देखेंगे कि अगर कोई वेक्ति गिरफतार किया जाता है तो उसे अपने लिए जो है वकील चुनने अपने लिए वकील चुनने और उससे परामर्स लेने की भी सुतंतता होगी ये किस आर्टिकल में है आर्टिकल किस आर्टिकल में है तो आर्टिकल बाइस में है आर्टिकल बाइस क्या है कुछ दसाओं में दो सिज से सनचन या अपरादों के समध में दो सिज से सनचन और से सरण तो यह था गिरफतारी से संद चर्ण वाइस जब कि आर्टिकल बीस क्या है तो बीस है अपराथ हो के संबन्ध में दोसर सिद्धी से सरण ठीक है यहाँ पर नेक्स को चैन हैं लोग डिसकास करते हैं नेक्स को चल यानि 24 गंटे के अंदर मजिस्टेट के सामने पसुत करना होगा यह किस आर्टिकल में आर्टिकल 22 में है ठीक है आर्टिकल 22 में नेस कोशन है नेस कोशन है 14 वर्ष से कम आयू के बहुत से गरीब बच्चे जो है वो पठाखे बनाने वाले कारखानों में काम करते हैं और इन कारखानों में बच्चों को काम करने के लिए किस मौली तो इस तरह से 60 के विरुदधिकार में आते हैं आर्टिकल 23 और 24 और ये 14 बच से कमाई को बच्चे किसी फैक्टरी या कार खाने में काम नहीं करेंगे ये बालसरम के तहट आर्टिकल 24 के अंतर गताता है तो ये दोनों 60 के विरुदधिकार बी ऑप्सन राइट हो जाता है निमलिखित कत्रों में 58 नमबर निमलिखित में सी किस सनुच्छे में कहा गया है कि किसी भी वेक्ति को एक ही अपराध हो के लिए एक बार से अधिक दन्डन नहीं दिया जाएगा यानि एक सजा के लिए एक ही प्रावदान तो अभी मैंने डिसकस किया कि जो आर्टिकल 20 है, आर्टिकल 20 क्या कह रहा था, कि आर्टिकल 20 अपराधों के सम्मन में दो सिद्ध से सनच्छा, दो सिद्ध यानि किसी भी व्यक्ति को अपने विरुद गवाही के लिए बात नहीं किया जाएगा, अगर कोई व्यक्ति गिरफ के लिए एक अपराध के लिए एक ही सजादी जाएगी, और जब अपने के लिए प्रोटेक्शन की बात हो, तो आर्टिकल 22 में जाएगे, कि आप आपको गिरफतार कर ले गए तो आप 24 घंटे कंदर मजिस्टेश के सामने पसुत करेंगे, अपने लिए वकील हायर कर सकते ह या फिर आपको गिरफतारी से पूर कारण बताना होगा, यानि अपने लिए जब प्रोटेक्शन की बात कर रहे हैं, तो आप किस में जाएगे, गिरफतारी से सनच्छर की बात कर रहे हैं, तो आर्टिकल 22 में जाएगे, जबकि आर्टिकल 20 में क्या होगा, अगर आपने को को एक अपराद के लिए एक ही सजा मिलेगी और अपने विरुद गवाही के लिए उसे बाध्य नहीं किया जाएगा और गिरिफतार किये गए वेक्ट को कानुनी आधार पर दंडित किया जाएगा तो आर्टिकल बीस तरह से क्या हुआ कि अपराद किया है तो उसके समझ में आपको सनच्छन की कम से कम सजा मिल जाए और आटिकल 22 क्या कह रहा है आटिकल 22 अगर आपको पहली स्टेज में अगर आपको गिरफतार करके ले जा रहा है तब आपके पास क्या आधिकार है तो आटिकल 20 और 22 समझ लिया आपने आटिकल 21 प्राण और देहिस तंता से समझ अतरा के आंटर से समस्टार कें नेुक्त करते हैं 59 नॉमबर सेनबर कोशन भारती समिधान में कोई अपराध किये जाने वाले किसी विध समान्नी विक्थी के कि एंतरगत गिरफतार किया घया था कौई यानि निम्लिकत में से कौन सा अधिकार बदान किया जाएगा, तो किसी भी व्यक्ति, यानि किसी भी सामाने व्यक्ति को अगर कोई पुलिस उठा कर ले जाती है, संदे के वेसेस पर या किसी वारंट के जुरू, थूँ, तो यहाँ पर जो पुलिस ले जाएगी, तो गिरफतारी के 24 घंटे के अंदर उसे मजिस्टे के समुख प्रसुत करेगी, फिर जो व्यक्ति होगा, उसे अपने लिए वकील से परामर्स लेने और बचाओ करने का भी अधिकार होगा, और गिरफतारी से पूरू उसको कारण बताना पड़ेगा, यानि सिगरता से जानने का अधिकार होगा गिरफतारी का कान, यह तीनों सही हैं, किस आर्टिकल में हैं तीनों, यह आर्टिकल 22 में हैं तीनों, तो 59 का D option right हो जाता है, धर्मिक स्वतंतरता का अधिकार सम्विधान की किस अनुच्छेद में वड़ित हैं, तो धर्मिकी स्वतंतरता का अधिकार जैसा की मैंने बताया, 12 से 35 हाटकल वो मूल अधिकारों को 6 भागों में बाट दिया गया, सम्टा का अधिकार, 16 के विरुद्ध अधिकार, यानि सम्टा का अधिकार, फिर 19 से 22 जो है, स्वतंतरता का अधिकार, फिर 23 और 24 जो है, स्वतंतरता का अधिकार, फिर 25 से 28 जो है, वो 16 के विरुद्ध अधिकार के बाद आपने देखा, कि सोचट की विरुदि अधिकार के बाद आपने देखा कि जो धार्मिक स्वतंतरता का अधिकार 25 से 28 हो गया फिर 29-30 में जो आपने देखा संसक्रत और सिछा का अधिकार अलसंख्यक वर्जु है उन्हें संसक्रत और सिछा का अधिकार 29-30 अधिकार में है तो यहां पर क्या है यहां पर है आपके पास की धार्मिक स्वतंता का अधिकार किस आर्टिकल में है पचीज से 28 आर्टिकल पचीज से 28 यानि D option यहां पर राइट हो जाएगा नेस कोशन आप देखेंगे भारती समिधान के अनुच्छित 25 का संबन तो आर्टिकल 25 क्या कहता है किसी भी धर्म को अबाद रूप से माननी पचार पसार कनने की स्वतंता यानि धार्मिक स्वतंता की बात करता है कौन आर्टिकल 25 यानि 61 का C option राइट हो जाता है नेस कोशन आप देखेंगे नेस कोशन है यहां पर नेस कोशन है 62 नंबर कोशन तो 62 नंबर है धार्मिक स्वतंता धार्मिक स्वतंता जभी भी वर्ड हम लेंगे तो आर्टिकल 25 की तरफ देखेंगे यानि आर्टिकल स्वतंता की अधिकार को अधिकार में समिधान के अंतर थिहां्ता है तो जो सिख वर्ग है वो अपने धर्म के ऊकाडिकर रखने के अधिकार दिया गया च्वाइसांदाод फिर आपप्षोंस समाज सुधार विधि निर्मार का या यानी यह थार्मी सुधानता हो नियमार कि पिलएबित सकती है लेकिन धार्मिक स्वधनता यानि यहां पर लोगों के धर्म को ध्यान में रखते हुए कि लोगों को धर्म की स्वधनता है तो राज्यों को समासुधार विधिका निर्मार करने का अधिकार है फिर नेक्स आप देखेंगे धार्मिक निकायों का लोगों को धर्म परि तुसरा तीसरा यानि 62 का यह option राइट हो जाता है ठीक है next question हम लोग discuss कर लेते हैं 62 के बाद 63 number question तो next question है 63 number question तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे I think visible होगा और ज्यादा स्यादा आप तुरंट share करते हैं उसके बाद फिर से continue करें तो यहाँ पर हम लोग discuss करते हैं 63 number question तो 63 number question है सम्विधान की किस अनुछेद द्वारा सिखों को क्रपाण रखने का अधिकार दिया गया धार्मी का धिकार आणि धानमिक स्वतन्ता का जो अधिकार है आर्टिकल 25 जो है वह राज्य किन आधियरों पर पतिबंध उन पर लगा सकता है तो आप देखेंगे स्वास पर अगर सदाचार हो रहे हैं सदाचार या लोग वीस्ता या स्वास पर जो है अगर बुरा पचीश आडिकल में आठिकल नंबर पचीश में तो यहाँ पर बात की जा रही है कि संभीधान दोरा जो धान्वी का दिखार दिया गया है उससे धान्वी का दिकारों पर राज किन आधारों पर पतिबंद हैं किन आधारों पर रूप लगाया सकता हैं तो सवास, सदाचार और लोगवेस्था यानि इन तीन आधारों पर स्वास, सदाचार और लोगवेस्था इन तीन आधारों पर राज जो है वो पतिबंध लगा सकता है इसलिए 64 का D option right हो जाता है एक, दो, तीन यानि तीन हो यानि लोगवेस्था हो रहा है स्वास या सदाचार इम पर समविधान की किन अनुच्छेदों की अंतरगत अलसंखक जो है अभी मैंने डिसकस किया कि जो 29-30 आड़कल हैं 29-30 बिसिकली संसक्रती और सिच्छा का अधिकार है तो 29-30 आड़कल अलसंखक जो माइनोर कमिनूटी है तो अलसंखक जो है यानि आड़कल 29 क्या कहता है यानि इस वर्गो को सनच्र पदान करने का अधिकार आर्टिकल 29 के तहर है यानि आर्टिकल 29 जो है उसमें अलसंख्यक सब्द का प्रयोग तो करता है लेकिन उसका बड़न ने किया कि अलसंख्यक में कौन-कौन लोग आएंगे कि आप देखते हैं कि जिसकी कमजन संख्या है वो अलसंख्यक में आएंगे कि कौन आएंगे तो अलसंख्यक को डिफाइन ने किया है उसने आर्टिकल 29 फिर आप देखते हैं आर्टिकल 30 तो आर्टिकल 30 जो है अलसंख्यक को को सिछर संसान खुलने की स्वतनता देता है सिछर संसान इसापित करने उन्हें संचालित करने तो यहां पर क्या है, यहां पर सिच्छर संसान इस्थापित करने और संचालित करने की स्वतनता, तो आर्टिकल 29 यानि B option राइट हो जाता है, तो यहां पर question number 65, 65 का B option राइट हो जाता है, नेक्स्ट कोशन है, भारती सम्विधान का कौन सा अनुच्छीत अल्ग संखको को अ सिच्छर संसान इस्थापित करने और संचालित करने का अधिकार देता है, अल्ग संखको को जबकि आर्टिकल 29 जो है, वो नागरिकों को अधिकार देता है, जो सनच्छर बदान करता है, यानि अल्ग संखको को सनच्छर बदान करता है, तो यह आर्टिकल 29 में है, तो यहा नेस्ट कोशन हम लोग डिसकस करते हैं भारती संवीधान की किस अनुच्छीद में संवैदानी कुपचारों का दिखार में तो आर्टिकल 32 क्या है समवैधानी कुप्चार मतलब इलाज तो इलाज किसका समविधान के थुरू यानि इलाज किसका जब मुल अधिकारों का चनन हो जाए और मुल अधिकारों के रिट होती है जो है वो पास प्रकार की रिटे हाई कोट भी जारी कर सकता है यानि लेकिन वो जो हाई कोट है हाई कोट की रिट जारी करने के सकती जो है वो सुप्रिम कोट की जो तुल्ला में जादा ही है क्योंकि जो High Court के पास भी ये पावर होती है रिड़ जारी करने की और वो किसी भी कानूनी अधिकार के लिए क्योंकि ये इस अंदर में कि High Court की रिड़ जारी करने के सकती जादा होती है सुप्रिम कोट से इस आधार पर क्योंकि जो high court है उसे किसी भी यानि किसी भी कानूनी अधिकार के हनन होने पर वो जारी कर सकता है high court लेकिन जो supreme court है वो particular व्रक्तिकत अधिकार यानि व्रक्तिकत मूल अधिकार है उसके हनन पर लागू कर सकता है केवल मूल अधिकारों के हनन पर लागू कर सकत तो समयधानी कुप चारों का अधिकार किस आर्टिकल में है आर्टिकल बत्तिस सी ऑप्सन राइट हो जाता है नेक्स कोशन हम लोग डिस्कस करते हैं नेक्स कोशन है यहाँ पर 69 कोशन नमबर ठीक है 69 कोशन है कि मौलिक अधिकारों में से डॉक्टर बी आनम रिट करने समयधान की हर्दय और आत्मा किसे का है समयधान की हर्दय और आत्मा किसे का है समयधानी कुप चारों की अधिकार को आर्टिकल बत्तिस को और आर्टिकल बत्तिस आपने देखा रिट जारी करने, रिट जारी कर सकता है इसी के थ्रू, यानि यह protection दे रहा है पूरे मूल अधिकारों को, यानि आर्टिकल जो आप पढ़के आए हैं अभी आर्टिकल जो है 12 से 35 आर्टिकल में तो 12 से 31 सकी, अभी जब आप पढ़के आए 12 से as like 30 सकी तो वो जो 12 से 30 आपने पढ़े तो उनको protection दे रहा है समयधानी कुपचारों का अधिकार इसलिए, डॉक्टर बी आर्म्बेटकर भाबा साब ने समयधानी कुपचारों को समयधान का हर्दय और आत्मा की संग्या दी है, तो B option यहाँ पर हो जाता, 69 का B option Next question है समयधानी कुपचारों का जो अधिकार है यानि आर्टिकल जो 32 है किन परिस्टियों में निलंबित हो जाता है तो किन परिस्टियों में निलंबित हो जाता है यानि जो है, वो सुप्रीम कोड है, यानि आप देख रहे हैं जब आपातिस्टि होगी, तो हमारे मोल अधिकार हनन हो जाएंगे तो समयधानी कुपचारों का अधिकार जो है एक तरह से हम कह सकते हैं कि जब मोल अधिकारों का हनन हो जा रहा है तो उस कंडिशन में समयधानी कुपचारों का जो अधिकार है किस संब्द में जब कोई आपातिसित की घुशनात देश में करती जाATE या सेना सदर्स्यों के मद्य संब्ध हो या सेनक विद्धि लागो हो यानि, 70 का कौन सा option right हो जाएगा कि इन तीन परिस्थिति आपातिसित हो जाए सेना सदर्स्यों के मद्य संब्ध में संबंध में या सैनिक विधिलागू हो तो उन कंडिशन में सम्वैधानिक उपचारों का अधिकार जो है वो निलम्बित हो जाता है तो D option right हो जाता है 70 का Next question है 71 number question तो 71 number question क्या है तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि कौन सा अधिकार कौन सा अधिकार भारती संबिधान के अनुच्चे 32 के अंतरगत परवर्तित किये जा सकते है यानि कौन सा अधिकार जो है भारती संबिधान के आर्टिकल अनुच्चे 32 के अंतरगत बदले जा सकते है परवर्तित किये जा सकते है तो आपको अंसर दिख रहा होगा कि संबैद 32 जो है वो मौलिक अधिकारों को protection देने की बात करता है तो इस तरह से his basis for 79 का तो यानि यहाँ पर कौन सा अधिकार किसको प्रवर्तित कराया जा सकते है प्रवर्तित यानि लागू तो यहाँ नहीं यहाँ पर क्या answer right हो जाएगा पिर हम लोग आगे next question discuss करते हैं यहाँ पर क्या हो गया 71 का B option right हो गया पिर next question हम लोग discuss करते हैं next is 72 number question और 72 number question है मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए जो निम लिखित में से किसी नियाले द्वरा जारी किया जा सकता है तो नियाले क्या जारी करता है मौलिक अधिकारों को लागू कराने के लिए आप इतनी देर से आपने कई बार इस वर्ड का जिखर देखा रिट रिट जारी करने के सकते हैं यानि समादेश भी कर सकते हैं कभी कभी रिट को तो समादेश या रिट जारी कर सकता है कौन सुप्रेम कोड या हाई कोड मौलिक अधिकारों के उलंगन होने पर या हनन होने पर तो C option राइट हो जाता है Next question है व्यक्तिगत सुतंतरता के लिए निम्लिकित में से कौन सी रिट या याज का दायर के जाती है आपके पास option है मैंडमस, हैपियस कॉर्पस, कोबरणटो और सर्च योरिरे तो आपने जो पांच प्रकार की रिटे पढ़ी है कौन कौन सी पांच प्रकार की रिटे पढ़ी है बंदी, प्रतच्छी करण, उत्प्रेशन उत्प्रेशन, और उत्प्रेशन के बाद जैसे अधिकार प्रेच्छा हो गया प्रेच्छा, पर्मादेश उसकी बाद उत्प्रेशन, उत्प्रेशन आपने देख लिया और प्रतिशेद, पांच प्रतिशेद प्रतिसेध तो इस सम्बंध में यानि आपको यहां पर English version भी देखा जाता है और Hindi version भी तो पांस प्रकार की रिटे क्या होती बंदी प्रतिच्छी करण उद्प्रिशन, अधिकार प्रिच्छा पर्मादेश और प्रतिशेध तो इनके English verdict में आपने देखा कोई भी Hindi नाम नहीं दिया गया है तो आप कैसे जान पाएंगे तो यहां पर आप जानने कि जो बंदी प्रतिच्छी करण है इसकी English क्या होती? happiness corpus यानि happiness corpus किसके बारे में है? बंदी प्रतिच्छी करण फिल नेक्स आप देखेंगे अधिकार प्रेच्छा तो अधिकार प्रेच्छा जो है उसको कहा जाता है को वारंटो किसको कहा जाता है? अधिकार प्रेच्छा को क्या? वारंटो को वारंटो क्या कहा जाता है? को वारंटो फिन्डेक्स आप देखेंगे परमादेश तो परमादेश देना तो इसको कहा जाता है मैंडमस मैंडमस कहा जाता है परमादेश को क्या कहा जाता है मैंडमस डियर एस्प्रेंट आपका ही नोट डाउन कर सकते हैं या बुक है तो वहाँ पर उसकी इंगलिस आप साथ में लिखते जाएं बंदी प्रतिच्छी करण को हैपियस कॉर्पस कहते हैं जो उत्प्रेशन है उसको सर्चियोरी कहते हैं अधिकार प्रेश्चा को जो है उसको को वारंटो भी कहते हैं और परमादेश जो है इसको इंगलिस में मैंडमस कहते हैं और जो प्रतिशेद है प्रतिशेद यानि मना करना तो प्रतिशेद क्या है प्रोहिबिशन प्रोहिबिशन कहते हैं प्रतिशेद को यहाँ पर option क्या है यानि मैंडमस है तो मैंडमस को क्या कहेंगे मैंडमस को जो है मैंडमस परमादेश कहेंगे वी happiest corpus जो है वो बंदी पतच्छी करण के बारे में है प्रतच्छी करण को वारंटो जो है वो अधिकार प्रेच्छा के बारे में है और जो तो सर्स्योरी उत्प्रेशन के बारे में हैं अब आईए समझते हैं कि परमादेश क्या है बंदी प्रतच्छी करण क्या है क्योंकि इसके बाद जो कोशन बनने वाले हैं वो इन्हीं रिट से बनने वाले कोशन है तो सबसे पहली बात आती है कि बंदी प्रतच्छी करण क्या है बंदी पतेची करन या चिकाट करता है नयाल में अगर व्यक्ति के संतर है अगर व्यक्तिक कह सकते हैं कि जिसे दूसरे द्वारा जो हिरासत में रखा गया होता है और सुप्रियम कोड इसे बंदी पतलची करन जारी करता है और उसे जो है उसे यानि पठी गोलर जो व्यक्त है जिस भी नयाले में उसका मुखनमा चल ला है उस व्यक्त को यानि सुप्रियम कोड में पे फ्किन्भान ओफस्त विक्ति का मांळा अवैध रहा जाता है रहा हुआ कि रहें दिखाया रहат है और हुआ dow फोसके प्रली पत्विश्त में लिधों दो भी तो सकी जो कंथा वंपार को अर पर इस रहा हुआ है बनदीपैशिकर्ट अगर कोई वेक्थि जो है वो किसी नयले मुसन का मुकदमा чल रहा है ऑर वह वालिया शुप्रीम पोड में याज-का दायर करता है यानि जो जिस व्यक्ति को आपने हिराशन में रखा है उसे आप हमारे सामने प्रस्तुत करें और जो नयाले है सुप्रीम कोड है वो उस मामले की जाज करेगा तो इसे कहा जाता है पियस कारपस या बंदी पते चीगा फिर नेस्ट हेडिंग जो है यह मैंडमस मैंडमस मतलब परमादेश मतलब सुप्रीम कोड कहता है हम आदेश देते हैं इसका सब्दिक मेंडमस क्या है हम आदेश देते हैं तो यानि इसके अंतरगत क्या हो जाता है इसके अंतरगत एक तरह से जो नयायले है नयायले जो है वो सारजनिक जो अधिकारी है जो अधिकारी है सारजनिक सावजनिक अधिकारियों को सावजनिक अधिकारियों को जारी किया जाता है नयाले दोरा और इसके तहट क्या होता है इससे उनके कारियों को जो अधिकारियों है उनके कारियों और उनके नकारने के संब्द में कि उन्होंने किसी काम को कैसे किया या क्यूं किया उनके संबंध में जाच प्रता करने के बारे में पूछटाच कर सक ही इसलिए नेयले सारजनी क अदिकारियों को जारी करता है परमादेस कि हमादेस देते हैं ये मुझे काम मिलना चाहिए या आप इस संबंधमे जानकारी दें तो ये परमादेश है और उससे ये खिस्से समधित है नयाले जो है सारजनिक अधिकारियों को जारी करता है और इस हमन में आप देखते हैं कि कोई भी जैसे सारजनिक की काई हो गई तो सारजनिक काई हो गई निगम हो गया अधीनस जो नयाले हैं प्राधिकरण हैं या सरकार के खिलाफ समान उद्देश के लिए ज़ जारी किया जाता है ये तो इसमें क्या है ये परमादेश हो गया, मैंडमस हो गया, यानि सार्णकर्थ कि हम आदेश यह जेते हैं, या यह किस संथ में जारी किया जाएगा जाएगा एक तरह से नियालों में जो है जो भी मुकद्म्व को यून मुकद्मो में anders LQD secco seat भी मुकद्म ह Favorative himala is aと思います वो सुप्रीम कोड में अपनी याच का दायर कर सकता है और इसके थुरू यानि इसके थुरू अगर जो सुप्रीम कोड है वो जैसे कि को वारंटो यानि अगर को वारंटो जारी कर दी सुप्रीम कोड ने तो इसमें क्या होता को वारंटो मतलब अधिकार पेच्छा यानि इस इसे क्या होगा अगर को वारंटों के दारा इसे नयाले द्वारा किसी भी व्यक्ति द्वारा सावजनी कार्लाले में जो दायर अपने दावे की जांज के लिए जारी किया जाता है यानि एक तरह से जो अधिकार पेच्छा है अधिकार पेच्छा क्या है तो अधिकार पेच्छा जब कोई व्यक्ति जो है अधिकार पेच्छा या को वारंटों तो जब कोई व्यक्ति जो है अपने पद की सक्तियों का गैर कानूनी तरीके से प्रयोग करता है तो इसे क्या ग बेट कारेपालिका दौरह जारी की जा सकती है।र इसे गहते हैं अधिकार प्रेच्छ? Next है सर्ष योरेरी.SARCH योरेरी क्या है? OTHPRAYSन मतलब उद्प्रेशनáis उद्प्रेशन का साब्थ कर्थ क्या है? प्रमाइदि होना. तो उत्प्रेशन क्या है उत्प्रेशन मतलब इसे उचे नयाले द्वारा जो है वो अधिनस नयाले को या दिकर्णों को या जो लंबित मामले हैं तो दूसरे नयालों में चलना है तो उनको सीधे अपने यहाँ पर उत्प्रेशन के माध्यम से क्या होगा सूचना देकर कि उ उसे गहते हैं उत्प्रेशन, यानि किसी भी मुगतम या किसी भी नाययले में वह चला हो गतमा उसे मंगा लेगे, वह उत्प्रेशन ऑर प्रतिष्यद सुनेख जए 1 रहे होता है सुप्रीम कोट तो यानि किसी उच नायले दौरा किसी अधिनस को सुप्रेम कोट 백 हाथिकर्णो failure को या धि writers nine वह ऑन्ट से जा डिया जाता है प्रतिश्य ओर महते हों उसमें जो यानि एक फोर्स दिया जा रहा है परमादेश वर्ड में उसी तरह से जो पतिशेद है तो पतिशेद भी परमादेश की तरह यानि जिस तरह परमादेश सीधे सक्री रहता है पतिशेद भी पतिशेद जो है वो पतिशेद सीधे सक्री नहीं रहता तो उनके विरुद ही जारी किये जाते हैं प्रतिशिक, तो यह आपने देखा, यानि आपने यहाँ पर पांचो रिट के बारे में डिस्कसन किया, मैं नमस जो है, वो प्रमादेश है, हैबियस कॉर्पस, बंदी पतची करण है, को वारंटो अधिकार पेचा है, और सर्श योरी उत्परेशा है, तो व्यक्तिकस सुतनता से कौन सा संबन देता है, तो हैबियस कॉर्पस, सी ओप्सन राइट हो जाता है, नेक्स कोशन है 75 नमबर कोशन, शर्वह क summation होगा 75 नमबर कोशन, तो यहाँ पर 75 Нमबर कोशन है, विबिन प्रकार की समादेश या रिट जारी करने का अधिकार जो है, वो सर्वोच नयाले का तिरिक थरिक तूर निमले कितमें से किस नयाले या नयाले को फ्राप्त है, यानि रिट और कॉन दायर कर सकता है, रिट और कॉन जारी कर सकता है, तो सुप्रीम कोट दारी कर सकता है, आर्टिकल 32 के तहद, और हाई कोट जारी कर सकता है, आर्टिकल 226 के तहद, इन्हीं के बारे में समिधान में लिखा गया है, तो यानि रिट और कॉन जारी कर सकता है, तो यानि यहाँ पर परपस की अतरिक दिनिवलिखित में से किसी आचिका को उचिनायले जारी कर सकता है। तो बेसिकली जो उचे नयाल है, जिस तरह से बंदीपत अची करना है, उसी तरह से पांचो रिट जो है, पांचो रिट सेम अधिकार है, जो सुप्रेम कोड भी जारी कर सकता है, और हाई कोड भी जारी कर सकता है, इवेन हाई कोड की जादा पावर है सुप्रेम कोड से रिट जारी कर सकता है तो यहां पर आप देखेंगे जो बंदी प्रतची करण है इसके अधरिक जो उचले आले कौन सी रिट जारी कर सकता है तो यह चारू यानि यह सभी यह उप्सन राइट हो जाता है नाइस-Quotion है बंदी-पतची-करन-याचिका, तो जो बंदी-पतची-करन-या-चिका है, यहां पर आप देखेगा, जो बंदी-पतची-करन-याचिका है, क्या थी? या हितबद्ध व्यक्ति द्वारा दाखिल, या फिर किसी भी निजी व्यक्ति द्वारा दाखिल की जा सकती है, या नेड़ुध व्यक्ति या हितबद्ध दोनों व्यक्तियों द्वारा जारी की जा सकती है, तो आपने देखा जो बंदी पतेच्छी करन याचिका है, क्या थ यानि कि कुई भी व्यक्ति अगर गैर कानुनी तरीकर से गिराफतार कर लिया घया है तो इसे रहाने के लिए बंदी पतली करण ठीकर दारी जायती थी नहीं फो만शली मुझेशी प्सस्वर्णी सोफ्यपी की क्या वड़ है याचिका याचिका कौन दायर करेगा जो व्यक्ति जो इससे प्रभावित होगा यानि जो भी इस कानों से यानि जो भी प्रभावित होगा गिरफ्तारी से या इसके सलचर से कारेपालिका की कामों से जो भी प्रभावित होगा वो याचिका दायर करेगा तो जो निरुद्ध व्यक्ति है या हितबध उसका कोई व्यक्ति है कोई जो यानि particular व्यक्ति जो है उसकी आर्थिकिस इत नहीं है कि वो Supreme Court में अपना मामला ले जाए तो उससे समंधि जो हित उसका चाहने वाला कोई व्यक्ति है वो दोनो दोनों दोरा यानि निरुद व्यक्ति दोरा या हितबध व्यक्ति दोरा दाखिल की जा सकती है बंदी पतरची करन याचिका है तो यहाँ पर आपने देखा कि बंदी पतरची करन जब किसी व्यक्ति को गैर कानूनी तरीके से गिरफतार कर लिया जाता है गैर कानुनी तरीके से गिरफ्तार कर लिया जाता है यानि एक तरह से कह सकते हैं जब पुलिस जो है वो नजरवंदी यानि जो गैर कानुनी तरीके से एक तरह गिरफ्तार कर लिया तो इसको इस सम्बन में क्या कह सकते हैं कि दोस्पूर्ण पुलिस नजरवंदी के संबन में बंदी पतेचिकर्ण याज़ का जारी की जाती है फिर नेक्स आप देखेंगे नेस्ट कोशन है किसी व्यक्तिका अवैध निरोध के मामले में नयाले द्वारा जारी परमादेश कौन सा है परमादेश यानि हमादेश देते हैं यानि सुप्रियम कोड आदेश देता है तो यहाँ पर क्या है अवैध निरोध के मामले में अवैध निरोध के मामले में जो नयाले है नयाले द्वारा जारी जो परमादेश है वो कौन है तो परमादेश को इंगलिस में क्या कहते है परमादेश को इंगलिस में मैंडमस कहा जाता है तो मैंडमस यहाँ पर आपसर सिर्फ इंगलिस ही पूछी गई थे इस तरह से आप से पूछा जा सकता है कि happiest corpus जो है इससे समंद्ध में line दे दे उसके बाद कह दे happiest corpus तो happiest corpus बंदी पत अच्छी करना सर्श यूरियोद प्रिशा और कुवारंटू अथिकार पेच्छा mandamus परमादेश और प्रोहिबीशन जो है वो पतिशेद के बारे में next question है यानि यहाँ पर be of the right हो गया फिर 80 है निम लिखित में से किस याचिका का समंद्ध जो है किस याचिका का साप्धिकर्थ होता है हम आदेश एते हैं तो हम आदेश यानि परमादेश नाम में ही वीद है कि परमादेश परमधनादेश उसको तोड़ेंगे परमधनादेश यानि हम आदेश एते हैं मैंडमस जो है वो इसका साब्धिक मेंस है कि हम आदेज देते हैं बंदी पतच्ची करण का साब्धिक मेंस क्या था बंदी पतच्ची करण का साब्धिक मेंस था कि जो बंदी पतच्ची करण का आर्थ साब्धिक आर्थ होता है को प्रस्तुत किया जाए यहां पर इसका आर् होता है को अरंटो के द्वारा. यानि, इस में किसी वक्ति ौक तो, यहां पर क्या है जो अधिकार पेच्छा ऐन किसे न्याईल स्वार्ण की व्यक्ति द्वार्णा हो गया, या सारजनी के यार्णाजरी जयरी हो में किरण गज़ी जाती अधिकार. यानि यहाँ पर जो न्याला है अगर वो एसे मावलेओं की सुनाई करते हैं जो उनके दाइरे या छेतर में नहीं आ रहा है तो इस समंद में अधिकार पेट्चा या अधिकार पेट्चा रेट जारे जारी की जाती है या फिर जो व्यक्थी है व्यक्ति जो है अपने सक्तियों का गैर कानूनी तरीके से दुर्पयोग करता है तो उसे इस सम्मझ में अधिकार पेच्छा जो है यानि आप अपने अधिकारों का जो गलत फैदा उठा रहा है इस सम्मझ में अधिकार पेच्छा रेट जारी की जाती है उत्प्रेशन क्या है उत्प्रेशन जो है साब्दीगर्थ क्या है तो उत्प्रेशन का साब्दीगर्थ है प्रमारित होना या सूचना देना तो प्रमारित होना या सूचना कि आपके हाँ न्याले में जो भी गरवाहे चल लई है अधिनस न्यालों में या अधिकरणों में जो भी मामले हैं। उनको क्या किया जाएं। उनको ठानांतरत किया जाएं। अई होप आप समझ गए। तो हम आदेश जेते हैं, पर हम आदेश बी अप्शन राइट है। next question है कौन सा समाधेश किसी अवैद व्यक्ति से सरकारी पद को बचाने के लिए जारी किया जाता है यानि अवैद व्यक्ति से सरकारी पद को बचाने के लिए किया जाता है तो सरकारी पद को बचाने के लिए कौन सा यूज किया जाती है तो आप देखेंगे कि अधिकार पेचा जब कोई व्यक्ति अपने अधिकारों का गलत फैरा उठाने लगता है अपने पावर्स का गलत यूज़ करने लगता है तो इस सम्मध्ध में सरकारी पद को बचाने के लिए जो है जारी की जाती है अधिकार पेचा रेटर ब्यक्ति या निगम या अधिना सधिकरण जिस कारे को करने के लिए आबद है उस कारे को जारी करने वाली रेट को क्या कहा जाता है तो उस कारे को जारी करने वाली डिट को क्या कहा जाता है परमादेश, परमादेश मतलब हम आदेश देते हैं, कि आपको मतलब ये कारे करना है, तो यानि यहाँ पर क्या है, फोर्स बली वो चीज़ दे जा रही है, आबध करी जा रही है, तो आबध यानि परमादेश, भी नेक्स कोशन है वह हो नीट जो भारत के धृष ज्र मेड़ा किसी व्यक्ति या सारजनिक वेट निखलाकर मेड़ करया निकालें यहां पर आबद्ध यानि फोर्सबली कोई चीज़ का आई जा रही तो परमादेस आप निकालने है फिर नेफ्स कोशन आप देखेंगे रिट से संबंदित रिट है कि निमलेखित में से किस लेख या रिट दोरा किसी सच्छम नयाले दोरा किसी व्यक्ति या निगम या नेट्सकोशन है एक एसी याचिका जो नियायपालिका दोरा जारी की जाती है और जिसमें कालेपालिका को घख यहां यह कारिकरी जो उसे प्राप्त सक्तियों के अंतरगत करना चाहिए था यानि रिट याचिका को कहा जाता है तो एक ऐसी याचिका जो नयायपालिका दोरा जारी की जा रही है और जिसमें कारेपालिका को नर्देश दिया जा रहा है यानि ये कहा जा रहा है कि कारेपालिका जो है कि वही कार्य करें जो उनको सूचित किया जा रहा जो उनके अंतरकत है तो यहां पर भी एक तरह से अधिकार जो है एक तरह से क्या कहा जा रहा एक तरह से आदेश देने का कार्य हो रहा तो 85 का भी B option right हो जाएगा मैंदमस या परमाण। फिर नेच्स falsch नँमबर है कि उत्प्रेशन उत्प्रेशन् रिड निमलगती वैसे किस आधार पर जारी की जाती हैं तो शाश्योरी यानि उत्प्रेशन उत्प्रेशन क्या था प्रमाडित होना या सूचना दें आप आपके न्याले में क्या करवा ही की जारी है तो उत्प्रेशन रिटक के समद्ध में जारी की जाती है पहला अधिकारता का भाव या अधिकारता से बाहर किये गए कारी के लिए दूसरा option है नैसरगी के न्याय के सिधान्तों का अतिकरमण होने पर। यानि कोई कानूनी एक तूटमी के आधार पर अभी लेग में प्रकट किया गया। तो ये तीनों मेजर काऩ दिख रहे हैं जिसके खिलाफ जो है, यानि जिसके खिलाफ जो है ये तीनों मेजर कारण जो है वो उत्प्रेशन के दिख रहे हैं यानि उत्प्रेशन में क्या है कि अधिकारता का भाव हो या अधिकारता से बाहर कोई कारी किया गया है तो उसे जो है उत्प्रेशन यानि सूचना या प्रमारित होने की सूचना जाएगी कि आप प्रमारित करें या सोचना दें आपके अहां जो कारवाही जो चल लही है तो इस अमन्द में यानि अतिकार्था का भाव या अतिकार्था से बाहर किये गए कोई भी कार्यों या नैसर की किनाय के सिधातों का अतिकमण होने पर ये रिट जारी की जाएगी औ और या फिर अभिलेग में प्रतचता प्रकट विधिक दूठी के आधार पर ये रिट जो है जारी की जाएगी उत्वरेशन के तो उपर यूग सभी आप्शन राइट हो जाता है दी आप्शन पर नेस्ट कोशन है एट्टी सेवन नमबर कोशन है निमनिकित में से किस या उसके अधिकार में नहीं है वो चीज तो वो उस पर कानून नियम या नागू ना करें ना बनाए तो यानि अधिकार पी इच्छा बी आप्शन राइट हो जाता है नेस्ट कोशन है नियाले द्वारा जारी किये गए परमादेश यानि हम आदेश देते हैं परमादेश कि मादेश के मादेश से नहाले क्या करेगा तो परमादेश के मादेश से नहाले कहता है आदेश जारी करता है तो आदेश जारी करना अब हम आप्शन ऐसा देखें कि किसमें आदेश जारी करने की बात कही गई है तो यहाँ पर आप देखेंगे कि अगर आप यहाँ पर द कौन मूल अधिकारों के अंतरगत नहीं आता है तो कौन मूल अधिकारों के अंतरगत नहीं आता है आपने देखा सुतंता का अधिकार आता है समानता का अधिकार आता है सोचन के विरुद अधिकार आता है जबकि संपत्ति का जो अधिकार था वो मूल अधिकारों में इसका स्थान था लेकिन वर्तमान समय में नहीं है तो कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है तो आप यहां पर देखे संपत्तिक अधिकार यानि जहां पे भी आपको देख जाए संपत्तिक अधिकार जो है वो मौलिक अधिकार नहीं है वर्दमान समय में यह बैधानिक यह संवैधानिक अधिकार बन गया है तो इस तरह से आप देखते हैं समानता का अधिकार भी है स्वाधनता का अधिकार भी है और समयधानिक प्राधिकार का भी अधिकार है लेकिन संपत्तिक अधिकार नहीं है D option right हो जाता है नेस्ट कोशन है संपत्तिक अधिकार तो संपत्तिक अधिकार चुकि एक मौलिक अधिकार तो रहा नहीं तो मौलिक अधिकार नहीं रहा तो संपत्तिक अधिकार क्या हो गया यानि 92 का क्या सही हो जाएगा जो 92 का यानि संपत्तिक अधिकार जो है वो एक कानूनी अधिकार के सामानी वैधानी क धिकार बना दिया गया तो आप देखने संपत्य का थिकार जे कितनी बार कोशन पूछा जाता है तो यहाने सम चाहली सभालिस्वा समधानशनソदन बैसिकली इसमिए आप एक ही जो सम चाहली करें आप ऑुर्फैасमे पतकार करके ! अब कहा है तो 300 का अर्टिकन में है तो यानि इससे सम्धित बस इतने एकोशन पूछे जाते हैं तो यहाँ पर 44 मा समिधान संसोधन विधियक किस मौलिक अधिकार द्वारा सामानी वैधानिक अधिकार बनाया गया या कानूनी अधिकार बनाया गया तो यहाँ पर कौन सा ओप्सन राइट हो जाएगा तो संपत्तिक अधिकार सी ओप्सन राइट हो जाएगा नेस्ट कोशन है निम्लिकित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है तो मौलिक अधिकार कौन सा नहीं है तो संपतिक अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है नेस्ट आप देखें नेस्ट कोशन है भारती समिधान के अनुसार संपतिक अधिकार है तो संपतिक अधिकार क्या है त किस आर्टिकल में रखा गया तो किस आर्टिकल में इस्थान दिया गया 300 का आर्टिकल या अभी मैंने डिसकसन कर दिया कि संपति के अधिकार को चबारेश। मुलभूत अधिकार नहीं है,, तो मुलभूत अधिकार क्या नहीं है?" आपको कोई अधिकल मिलता है कि मुलभूत अधिकार आठावायर cha का संवेधनिक अधिकार को चौन रखा नादिकल गया 98 का D omega? ARE डिसकस करते है gör तो 99 number question । इह पर आप देखेंगे 99 number question । जाना पर 99nut तो मत देने का अधिकार एक नागरी का अधिकार को तो आप यहाँ पर option ही ऐसे drag किये गये हैं कि एक राजिनती का अधिकार एक आर्थी का अधिकार या एक कानूनी अधिकार और एक नागरी का अधिकार तो मत देने का अधिकार किसके पास होगा आपने देखा मत देने के लि तो वाक और अभिवक्ति की स्वधनता बोलने के आ जाती, अभिवक्ति के आ जाती या प्रिस के आ जाती, किस आर्टिकल के द्रूम, बताएं जल्दी, तो यहां पर वाक और अभिवक्ति की स्वधनता आर्टिकल 19 के तहत, आर्टिकल 19 के तहत प्रिस के आ जाती या अभिवक सिमान नी परचार परचार करनी की स्वधनता यानि धार्मिक स्वधनता की बात किस आर्टिकल में की गई है तो आर्टिकल 25 में ठीक है तो यहां पर वाकार और अभीवक्ति स्वतंता 19 अर्टिकल, धर्म की स्वतंता आर्टिकल 22, समवैधाने कुपचारों का अधिकार आर्टिकल 32 और समता का अधिकार 14-18 और स्वतंता का अधिकार 19-22 ठीक है, तो यहां पर आप मैच कर सकते हैं, फिर उसके बाद 101 नमबर कोशन 101 नंबर कोशन है, मॉलिक अदिकारों में कौन सी बात सुवतंतरता नहीं है, तो किस बात की सुवतंतरता नहीं है, तो आपको यहाँ पर option देखेंगे आप, कि विचार करने की आ जादी, यानि अभिवैक्टी की आ जादी है, सांती सम्मेलन करने की भी आ जादी है, B और C तो 101 का A option right हो जाता है एक सो एक का किया 101 सो एक का एक ऑप्स laws हो जाता है फिर नेक्स्ट आप देखेंगे 102 Na किस वाद ने संसद spr Bennu को मौली कद् ici-षा किस आक दिकर किस आकuba में कहा गया तो किस वाद में कहा गया है तो केश्वानन्द भारती बनाम के बहुत बड़ा verdict बहुत बड़ा जो है इससे major changement हुआ और हम लोग इसके बारे में बहुत detail में भी देखेंगे तो यहां पर basically हम लोग कोशन डिसक्राइब कर रहे हैं तो यहां पर आप देखें कि केश्वानन्द भारती बनाम जो के दिया हूँ यहां पर केश्वानन्द भारती विवाद जो था भूमिशुदार्चे भूमिश संबनित जो वाद था और इसमें 13 जजों की बैठी थी जिसने जो है जो नेर्ड दिया गया 13 जजों की बैठी ने दिया तो यहां पर यह इसलिए बहुत महत्पूर्ण हो जाता 1973 का ये किश, 1973 का ये जजिमन तो किस वाद ने 24 अपर से मिलता है लेकिन किस वानन्द भारती वाद में खहा गया था कि जो संसद है यहां संसद को संसद समिधान के किसी भी भाग में संसोधन कर सकती है लेकिन इससे मूल भूर धांचों को परवतित किये बिना किसी विभाग में संसोधन कर सकती है तो इस तरह से मूल अधिकारों में संसोधन का अधिकार किस वादत से दिया गया तो केस्वानन्द भारती बना वाद से 102 का एक option राइट हो जाता है नेश कोशन है बरतमान समय में भारती सम्विधान के अंतरगत जो संपत्तिक अधिकार है तो संपत्तिक अधिकार क्या है बरतमान समय में बताएं जल्दी तो बरतमान समय में भारती सम्विधान के अंतरगत संपत्तिक अधिकार क्या है तो संपत्य का अधिकार एक वैधानी का अधिकार है एक कानूनी अधिकार बी ओप्सन राइट हो जाता है नेश कोशन है नेश कोशन है निमलिकित में से कौन सा मूल अधिकार विदेशी नागरिकों को प्राप्त नहीं है तो विदेशी नागरिक जो है विदेशी नागरिकों को जैसा आपने आर्टिकल 19 देखा जो सुतंतताएं देखी तो जो सुतंताएं जैसे बोलने के आजादी अभिवेक्त की आजादी तो अभिवेक्त की आजादी जो है वो अपने नागरिकों को यानि किवल भारती नागर तो यह सब क्या है यह विदेशियों को भी प्राप्त है लेकिन जो बोलने कि आजा दी है अभिव्यक्ति के आजा दी वो सिर्फ नागरिकों को ही प्राप्त है तो विदेशी नागरिकों को क्या नहीं प्राप्त है तो क्या नहीं प्राप्त है अभिव्यक्ति की सुतनता एक स कोशन है 6-14 वर्सक की आयू के बच्चों को सिच्छा का अधिकार किस जो है किसमें अधिकार दिया गया है तो 6-14 वर्सक की बालकों के लिए निसुल सिच्छा का अधिकार जो है वो आपने देखा आर्टिकल 21 का के तहट मौली का अधिकारों में डाला गया 2006 समधान सरसोदन 2002 दौरा 2002 दौरा तो यहाँ पर right answer क्या हो जाता है Right answer कि मौली कधिकार यानि यहाँ पर 6 से 14 वर्सक की बात की गई है तो मौली कधिकार जबकि जो राजी की नीदिनिसाग सिधान्त है जिनमें से article 45 आएगा तो जो राजी की निति-नितिस सिधानत है वहाँ पर 6-14 नहीं, वहाँ पर 6-14 वर्सिक कम आईगे बच्चों की बात कही जाएगी, यहाँ पर क्या है, 6-14 वर्सिक की बात, कहाँ पर मौलिक अधिकारों में आप पढ़ेंगे, 21 का आर्टिकल में, 20 का, ठीक है, 105 का B option राइट ह समानता का अधिकार, ठीक है, समानता का अधिकार कौन से आर्टिकल आते थे, समता का अधिकार या समानता का अधिकार, 14-18 चोदा से अठारा यानि, 14, 15, 16 आ जाएगे, तो किसका किसका समावेश, 23, 4, तो C option राइट हो जाता है, ठीक है, 106 का C option, next question है सम्विधान के अंतरगर जो बंदी पतची करण है यानि हैबियस कॉर्पस समाधेश जारी करने का अधिकार किसमे नहीं थै तो किसमें बंदी पतची करण आपने देखा दो पांस प्रकार की रिटरती वो हाई कोट और सुप्रीम फूर्ट दोनों के पास अधिकार है तो दीकसी 9 Quesnh है भारति सम्विधान का भारति सम्विधान का कौन साा अनूच्य अस प्रोपसता का अंवलन करता है या असम्व्तर सता को समाप्त करने की बात करता है तो आर्टिकल 17 और आटिकल 16 क्या है लोग नीयोजन में औसर की समानता अर्टिकल 18 क्या है उपाधियों का की जाती है तो रिट किसके मार्धम से जारी की जाती है आपके पास option यहां पर सर्वोच नायले और उच्छ नायले में से सर्वोच नायले है तो यहां पर रिट जारी की जा सकती है तो किसे दोरा तो C option उच्छ तम नायले या सर्वोच नायले दोरा 110 का C option राइट हो जाता है नेस्ट कोशन है किसी अर्थ नयाई की असारजली का धिकारियों को अपने अनिवार करतव के लिए मजबूर करने के उद्देश सर्वोच नयले दोरा जारी की गई रिट होती है यानि अर्ध है नहाई कि असारजली का धिकार्यों को अपने अनिवार कर्तव को मजबूर करने के उद्देश से तो कर्तव को मजबूर, forcefully की बात के जारी है तो 111 का क्या right answer हो जाएगा कि जब आदेश दिया जाएगा तो forcefully कोई काम का जाएगा तो परमादेश हो जाएगा ठीक है नेस कोशन है, सम्विधान द्वारा अनुचिर जो 17 है और 18 में क्या वैस्ता के गई है तो 17 और 18, तो 17 में क्या है असपसता कांत, 18 में क्या है उपाधियों कांत यानि एक तरह से कैसी समता की बात की जारे क्योंकि समानता का अधिकार 14 से 18 आर्टिकल में था यानि 17 और 18 समता की बात करेंगे कैसी समता की बात करेंगे तो समाजिक समता की बात की जाती है यह अपसन राइट हो जाता है नेस्ट कोशन क्या है नेस्ट कोशन है भारत में भारत में जो सर्वोच नेले हैं निमनिकित मामलों में से किसे किसमें माना था कि जो मौलिक अधिकार हैं मौलिक अधिकारों में संसोधन नहीं किया जा सकता तो कौन सा ऐसा केस था जिसमें जो है माना गया कि जो मौलिक अधिकार हैं सुप्रीम पंजाब राजवाज था गोलग नाद बना पंजाब राजवाज था तो इसमें यह कहा गया किसमें यह कहा गया है कि संसोधन नहीं किया जाए잖아 तो इसे पाड़्यआमेंट की सम HEG संसद की सक्पिय को वे संसद की सक्ति किया जाता न c in सविधान सव जो niya संधूरण संधन और इंद्रागांती जी की सरकार होती है और मेजर Państwo कर दिय को खोरें तो कहां पर यह झाला अधिकारों में संसूदन यह कर सकती है जो पालिया मैंणिर पावर मिल जाती हैं तो यानि यह कई пл utilizz harvest praw people 10 इंद बना में पपन्जाब राच जाता है, ठीक है, 113 का D option, next question लोग discuss करते हैं, next question 14 number question है, कि निवलिक ज़िवेंसे कौन सा मौली का अधिकार नहीं है, तो मौली का अधिकार क्या नहीं है, संपतिका अधिकार, यानि 14 का D option राइट हो जाता है, next question है, सूचना का अधिकार किस राज में लागू नहीं होता तो सूचना का अधिकार बिसिकली यह UPSI 2009 का है इस वज़े से उस समय जमू कस्मीर राजी की स्रेणी में आता था और यहाँ पर वीज़े सुबंध लागू थे इसलिए वहाँ पर B-Option right किया गया था लेकिन वर्तमान स्यचन ने जमू कस्मीर वह UT बना दिया गया है Union Territory बना दिया गया तो हम लोग next question डिसकस करते हैं next question है मौलीक अधिकारों में संसोधन करने में कौन सक्छम है तो मौलीक अधिकारों में संसोधन कौन कर सकता है अभी आपने डिसकस किया था कि मौलिक अधिकारों में संसोधन करने के सकती किसके पास है संसद के पास है और संसद जो है वो मौलिक अधिकारों में संसोधन कर सकती है तो 116 का D option राइट हो जाता है नेस्ट कोशन है 117 नंबर कोशन तो 117 number question क्या है कि भारती नागरी को कोई मौलिक अधिकारों में युक्त युक्त पतिबंधों को आरोपित करने के सकती किसके पास है तो मौलिक अधिकारों में जो पतिबंध है, पतिबंधों को आरुपित कर ले किसके पास है, तो किसके पास है, संसत के पास है, मौलिक अधिकारों में संसोधन कर सकती है, कोई पतिबंध में युक्ति-युक्त पतिबंधों को लागो कर सकती है, तो ये किसके पास राइट है संसत के पास राइट है, आपने इससे संबंधित कई केस भी देखे, जैसे गोलकनाद बनाम पंजाब राजवाद देखा, केसवान अनभारती बनाम केस देखा, तो इस तरह से यह जो केस हैं, इन सबसे जुड़े हुए हैं, फिर नेक्स आप देखेंगे, लास वन कोशन है, 18 1818 नंबर कोशन क्या है, किसी कैदी को नियाले के समख प्रसुत करवाने के समझ में, किस रिट की आसकता होती है, तो पर्टीकुलर किसी वेक्ति को जो है नियाले में समख प्रसुत करवाना है, तो बंदी पचिची करना, हैबियस कॉर्पस रिट जो है, वो इसकी आसकता हो तो आपको सैसन अछा लगा होगा चालागा हो तो लाइक करें, कॉमेंट करें और जादाश जादा शेयर करें और दोस्तों आप जादा-श सेयर करें लाइक करें जिस पढ़ाने वाला है newspaper उसको भी motivation मिलता है और उसके बाद आप जादा शेयर सेयर करें thank you दोसो all the best और मिलते हैं हम लोग next video में thank you do subscribe my channel thank you दोसो